एक महिला ने मेरे को बुलाया तो मैंने देखा कि बहुत ही अच्छे से अटायर में, बहुत अच्छी वेशभूषा में, जिनको देख करके कह सकते हो एक सक्षम परिवार की जो है वो महिला है। और चूंकि स्टेज थोड़ा ऊपर था तो उन्होंने बार बार मेरे को आवाज़ दी, तो मैं ऐसे झुक करके नीचे उनकी तरफ गया। तो उन्होंने कहा कि मेरे को कुछ पैसे दो। तो मेरे जो साथ वाले थे टीम में, जो मेरे से पैसे मांगे सामने से, एक में सौ रुपये मिले, दूसरे से मांगे।
अच्छा, आपसे पैसे मांगे सामने से।
तो मेरे को भी ये लगा कि यार ये क्या है, मतलब ये पैसे कैसे, क्योंकि वो कोई गरीब सी भी नहीं दिख रही थी। अब मेरे साथ सिक्योरिटी वाले उन्होंने कहा नहीं नहीं आप इसको ऐसे रहने दो। मैंने उनसे कहा रुकिए आप। तो मैंने जेब में हाथ डाल करके देखा तो मेरे दो सौ रुपये का एक नोट था। मैंने वो दो सौ रुपये का नोट निकाल करके उनको दिया। तो उन्होंने लिया, उसको हाथ से लगाया और मेरे से कहा कि लेते समय कुछ लोगों ने उसके फोटोग्राफ्स भी लिए थे, वो फोटोग्राफ्स मेरे पास आए थे। उन्होंने कहा कि बेटा मुझे इतना अच्छा लगा है सुन करके, महाराष्ट्र में तुम आए हो, राजस्थान से हो, कि मैं ये दो सौ रुपये लेकर के जाऊंगी और इनको जो मेरी तिजोरी है या जो मेरे पूजा का स्थल है वहां रखूंगी।
बातचीत हमारी एक नई सीरीज जिसमें हम बात करेंगे अलग-अलग फील्ड के लोगों से और उनकी कहानियां आपके सामने लेकर आएंगे। साथ ही हम अलग-अलग जो एक्सपर्ट्स हैं उनसे भी बात करेंगे ताकि आप भी उनसे काफ़ी कुछ सीख सकें। साथ ही हम अलग-अलग ऐसे मुद्दे जो आपकी और हमारी ज़िंदगी को प्रभावित करते हैं उनके ऊपर भी बात करेंगे। बातचीत का हमारा पहला एपिसोड है और इस एपिसोड के लिए हमारे पास में एक खास मेहमान है। आप एक कवि हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, लेकिन जाने जाते हैं कि जिस अंदाज से वे बड़े-बड़े इवेंट्स में मंच का संचालन करते हैं, जिस खूबसूरती के साथ में आप बड़े से बड़े कार्यक्रम में ऑडियंस को लंबे समय तक जोड़ कर रखते हैं, भले ही वो बीजेपी के प्रेसिडेंट जेपी नड्डा हों, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हों, पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया हो, कवि कुमार विश्वास हों, द ग्रेट खली हों, और ये एक लंबी लिस्ट है। इसमें अलग-अलग क्षेत्र के अलग-अलग बड़े-बड़े दिग्गज मंच संचालन के लिए आप पर विश्वास करते हैं। हमारे साथ है विष्णु पारीक सर।
नमस्कार राजपाल जी,
सर, आपका बहुत-बहुत स्वागत है। और ये मेरा पहला एपिसोड है तो मैं थोड़ा सा अंदर से नर्वस फील कर रहा हूँ।
धन्यवाद। आ, मुझे लगता है कि एक कहावत चलती है कि everything is begins from zero. हर चीज़ का प्रारंभ बिंदु शून्य से होता है और उसके बाद में वो शून्य कहाँ तक अनंत आकाश तक जा सकता है। इसलिए आपको बहुत ज़्यादा नर्वस होने या सोचने की आवश्यकता नहीं है। फिर आपका टॉपिक बड़ा प्यारा है, बातचीत। तो बातचीत तो हम लोग तो राजस्थानी लोग हैं, चौपाल पर बैठ करके, थड़ी पर बैठ करके बातचीत तो हमारा शगल है।
बिल्कुल
तो मेरी आपको शुभकामनाएं इस नई शुरुआत के लिए।
नहीं, आप पहले एपिसोड के लिए मैंने आपको बुलाया, उसके लिए आपका धन्यवाद इसलिए भी बनता है क्योंकि आप के अगर कहा जाए तो आप तो बात करने में वैसे भी कलाकार माने जाते हैं, और मैं तो जिन लोगों को जानता हूँ उनमें अगर कोई मुझे पूछे कि बात किस तरीके से करनी चाहिए, चाहे वो स्टेज हो चाहे पब्लिक में आप कहीं पर भी बात कर रहे हो, तो मैंने आपको देखा है कि आप बहुत अच्छे से बातें करते हैं।
जी जी।
तो इसलिए आपसे अच्छा गेस्ट मेरे पास में नहीं हो सकता था। लेकिन जब मैं नर्वस हो रहा हूँ तो मेरे दिमाग में एक बात आती है कि आप तो जब स्टेज पर होते हैं, इतने बड़े बड़े दिग्गज होते हैं, जैसे मैंने कहा कि राजनीति के बड़े दिग्गज, मुख्यमंत्री हैं, केंद्रीय मंत्री हैं और भी बड़े बड़े कलाकार हैं, उनकी प्रेजेंस तो फील होती है वहाँ पर, तो क्या आप भी कभी नर्वस होते हैं?
जी। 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 आ, सर यदि मैं ये कहूँ कि मैं नर्वस नहीं होता तो मैं झूठ बोलूँगा।
अच्छा,
नर्वस आदमी डेफिनेटली होता है। हाँ, जब बहुत प्रारंभिक बिंदु होता है तो आपकी नर्वसनेस ज़्यादा होती है, क्योंकि आपके पास उतना अनुभव नहीं होता, आपके पास उन मंचों की चीज़ नहीं होती। लेकिन जैसे जैसे आप काम करते जाते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं या नए नए लोग आपसे मिलते जाते हैं, तो फिर वो नर्वसनेस इसलिए कम होती जाती है कि बिहाइंड द स्क्रीन और ऑन द स्क्रीन ये दोनों भूमिकाएं अलग होती हैं।
बिल्कुल,
आप, मैंने जैसे भी आपने कुछ नाम बताए और भी अपनी चर्चा में बहुत सारे नाम अपन रखेंगे, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको आज तक हम ऑन स्क्रीन देखते थे, लेकिन मैं जब उनसे बिहाइंड स्क्रीन मिला, उसके बाद में ऑन स्क्रीन आए, तो मुझे लगा वो हमारे जैसे लोग ही हैं, बिल्कुल हमारे जैसे ही हैं, वही बातचीत, वही अंदाज, वही उनकी सामान्य समस्याएं, वही उनका सोचना।
हाँ।
तो मुझे लगता है कि यार अपने जैसे से लोग हैं, उन्होंने काम अच्छा किया इसलिए एक अच्छे स्तर पर होते हैं। तो धीरे धीरे जब ये भाव अंदर आने लगा तो फिर अब नर्वसनेस फील नहीं होती, अब अच्छा लगता है, अब अब मजा आता है, अब कॉन्फिडेंस आता है।
नहीं, आपने जो कहा ना कि ये बड़े बड़े जो लोग हैं हमारे जैसे ही लोग हैं, लेकिन हमारे मन में तो क्या जिज्ञासा रहती है कि यार ये लोग अपने से थोड़ा तो अलग होंगे, उनके सोचने का तरीका क्या होगा, और हम इन्हें दूर से देखते हैं तो हम इनके व्यक्तित्व को उतना पहचान भी नहीं पाते।
जी। जी। जी।
लेकिन आपने तो उन्हें काफ़ी करीब से देखा है, क्योंकि स्टेज पर जब आप मंच पर होते हैं तो बहुत बार देखा है कि मैं आपके जो प्रोग्राम्स देखता हूँ फेसबुक पे, यूट्यूब पे, तो वो बीच प्रोग्राम में आपके कान में आकर कुछ कहते हैं कि ये ऐसे करना है, ठीक है।
जी। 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 <laughs> जी।
कई बार आपको कुछ जानकारी लेनी है तो आप उनके पास में जाते हैं, तो मुझे लगता है कि वहाँ पर आपका कम्युनिकेशन उनसे होता है, तो वहाँ पर वो बिल्कुल रो होते हैं, जैसे जनरल हैं उस प्रकार से आपके सामने वो दिखाई भी पड़ते हैं।
जी। बिल्कुल रो, बिल्कुल सही कह रहे हैं। जी। जी।
वो एक्सपीरियंस तो मैं जानूंगा, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपकी ये यात्रा शुरू कहाँ से हुई, क्योंकि हमें हमेशा सिखाया गया है कि शुरुआत में कि आप डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, और अगर अपन इतना बड़ा नहीं सोच सकते तो ये सोचते हैं कि चलो कोई ना कोई सरकारी नौकरी मिल जाए, पटवारी बन जाए, टीचर बन जाए।
जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
जनरली इस प्रकार से सोच पाना हो सकता है कि आज के समय में थोड़ा थोड़ा सोचा जाने लगा, लेकिन आप जब स्कूल में थे, जब छोटे बच्चे थे, तो कोई ये कहना कि मैं बड़ा होके मंच का संचालन इस प्रकार से करूँगा या फिर मैं मोटिवेशनल स्पीकर बनूंगा, वो तो होता नहीं है।
हम्म। हम्म। जी।
तो वो तो कहाँ से शुरुआत हुई इसकी?
आ, इसकी शुरुआत थोड़ा अलग ढंग से मैं आपको थोड़ा फ्लैशबैक में लेकर के चलता हूँ। मेरी जो अध्ययन रहा है वो प्रोफेशनल स्टडीज़ मैंने की है, सारा का सारा पेशेवर अध्ययन रहा है मेरा।
अच्छा,
और उसके अनुसार मैं, आप जानते हो तो चार्टर्ड अकाउंटेंसी और कंपनी सेक्रेटरी दो बड़े कोर्स होते हैं, सी ए सी एस जिनको बोलते हैं। मैं इनके बच्चों को पढ़ाता था। पढ़ाना मुझे बहुत अच्छा लगता है, आज भी मेरा पहला प्यार है पढ़ाना, कानून को पढ़ना, कानून को पढ़ाना, ये मेरा पहला प्यार है, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
और ऐसा कहते हैं कि कानून बड़ा बोरिंग सा सब्जेक्ट होता है, पर मुझे लगता है कि वो बड़ा लिविंग सब्जेक्ट है, क्योंकि उसको भाई आपके समाज के सामान्य जीवन से जुड़ा हुआ, हमारे आम पहलू से जुड़ा हुआ विषय होता है, तो उसको पढ़ने पढ़ाने में मजा आता है।
हाँ। बिल्कुल।
अब हुआ ये कि आप उसको पढ़ने पढ़ाने तक रखते तब तो काम ठीक था। मैंने क्या करा कि जैसे एक आम व्यक्ति के भी मन में आती कि नहीं यार पैसा कमाया जाना चाहिए, तो अपन पैसा कमाए अच्छा वाला, तो उसके लिए मैंने कोचिंग कर ली।
अच्छा।
और कोचिंग में ईश्वर की कृपा रही, बच्चों का बड़ा शुभकामनाएं थी, उनका साथ था कि मेरी कोचिंग बहुत अच्छे से चलती थी। लेकिन उसमें क्या होता था कि सुबह से लेकर शाम तक, मतलब शाम मत बोलो उसको, रात बोलो आप, सुबह सात बजे कोचिंग जाना, उसके बाद में रात में वापस घर आने का कोई समय नहीं होता था। मतलब सामान्य नौ दस तो बहुत सामान्य बजते थे, कई कई बार बारह बारह बजते, लेकिन सुबह फिर सात बजे जाना, लगभग दस दस घंटे क्लासेज लेना।
ओहो।
और मैं उसको लगातार काम को, मेरे को पढ़ाने को तो मैं एंजॉय करता था, लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि शायद मैं जितना सा, देखिए क्या होता है, हर एक व्यक्ति का अपना एक कंफर्ट जोन प्लस उसका एक स्वधर्म होता है।
हाँ।
मेरा ये कि मुझे पढ़ाना, बच्चों से काम करना, ये तो अच्छा लगता था, लेकिन मैंने ये देखा कि वो मेरा काम पूरा मशीनीकरण सा हो गया उसमें, वही कंटिन्यू में सुबह जाना, शाम को आना।
वही कंटिन्यूअस साइकिल।
फिर धीरे धीरे मैंने ये भी नोटिस करता था कि बहुत सारे बच्चे ऐसे आते हैं कि जो घर वालों के द्वारा भेज दिए गए हैं, अपनी मर्जी से आगे पढ़ने का उनका मन नहीं है। आप आप रिजल्ट कैसे ला पाओगे यदि बच्चे का पढ़ने का मन नहीं है तो आप उसको कैसे पढ़ाओगे?
मनी नहीं।
तो मुझे लगा कि शायद मुझे ये काम ज़्यादा बेहतर कर सकता हूँ कि मैं कोई बच्चा पढ़े कैसे, उसको पढ़ने के लिए प्रेरित कैसे करूँ, और यदि वो काम मैंने कर दिया तो वो कहाँ पढ़ता है महत्वपूर्ण नहीं है।
हम्म।
बहुत सारे बच्चे जो हैं वो अपने जीवन में बहुत बार डगमगा जाते हैं, उनको समझ नहीं आता। आपके और मेरे दौर भी ऐसा है कि जब हमें इतनी मेच्योरिटी होती नहीं उस उम्र में, तो धीरे धीरे मुझे उस काम में उतना मज़ा नहीं आता था। मैंने सोचा कि यार इस काम को लंबे समय तक करना मेरे लिए संभव नहीं होगा, या मेरे, और फिर बार बार मैं आपको एक चीज़ और आज आज आपका चूंकि बातचीत इसे मैं खुल करके बोल रहा हूँ, क्या होता था कि जब कोचिंग्स में बहुत सारे बच्चे ऐसे आते थे कि जो दिख जाता था कि ये पास नहीं होने वाले हैं, लेकिन चूंकि आप जो काम कर रहे हैं उसका धर्म ये है कि आप उनको वापस घर नहीं भेज सकते।
हाँ, क्लियर।
घर भेजेंगे तो आपके साथ काम करने वाले लोगों की तनख्वाह कैसे निकलेगी, आपके खर्चे कैसे निकलेंगे, तो वो भी क्लास में बैठे रहते थे। तो मुझे लगता था कि यार कहीं ना कहीं मेरे अंदर से ऐसा आता था कि मुझे साफ पता था कि ये बच्चा पास नहीं होने वाला है, ये इस चीज के लिए नहीं बना है, लेकिन फिर भी मुझे उसको प्रेरित करके वहां बैठ करके पढ़ाना पड़ता था, परिणाम आता था, वो नहीं हो पाता था। तो अंदर से पता नहीं ऐसा लगता था कि शायद मैं ये काम ठीक ढंग से नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे मजा नहीं आ रहा। इसके मैंने पहले एक समय मैंने अपना जो करियर प्रारंभ किया था वो इंश्योरेंस से शुरू किया था। मैंने मैं एक बीमा का एजेंट बना था और वहाँ से मैंने काम शुरू किया। वो तीन महीने में मैंने बहुत अच्छा काम किया। तीन महीने में मैंने वो टारगेट्स पूरे कर लिए थे जो लगभग बारह महीने में लोग करते हैं। लेकिन उसके बाद में एक ऐसी घटना घटी कि किसी का, मेरे जो अंडर डाउनलाइन में आने वाले लोग थे, उसने किसी की इंश्योरेंस कर दी, वो आया और उसने बड़ी पीड़ा अपनी जाहिर की।
हाँ।
मुझे लगा विष्णु तेरे लायक के काम नहीं है, तेरा स्वधर्म नहीं है, और फिर मैंने वहाँ से उस काम को स्विच कर दिया। स्विच करके मैं पढ़ाने वाले काम में आ गया। लेकिन उसमें यह था कि पढ़ाते समय, पढ़ाना मुझे आज भी अच्छा लगता है, पढ़ाता मैं आज भी हूँ, पढ़ाने से मुझे दिक्कत नहीं थी, लेकिन वो जो काम था उस काम से मुझे पता नहीं अंदर से कई बार ऐसे अच्छा नहीं लगता था।
तो ऐसे करते करते एक लंबे समय तक चला। फिर मैंने अचानक से एक दिन ऐसे निर्णय लिया कि मुझे अब इस काम को एक बार बंद करना है, मुझे एक ब्रेक चाहिए। मैंने उस काम को बंद किया और मैं घूमने निकल गया और मैं यायावर की भांति घूमा। राजपाल जी आप बिलीव नहीं करेंगे, मतलब पता नहीं कहाँ कहाँ ही घूमा मैं, कोई तय नहीं था कहाँ जाना, जहाँ मर्जी हुई चले गए, वहाँ रुक गए। और उस जीवन के तो बहुत सारे ऐसे अनुभव हैं, वो किसी बातचीत के किसी और क्रम में आपको बताऊंगा। उसमें जाकर के मुझे लगा कि दुनिया को हम जितना एक आयामी देखते और समझते हैं, दुनिया उतनी एक आयामी होती नहीं है, दुनिया बड़ी बहुआयामी है। हम बहुत जल्दी किसी को जज कर लेते हैं, सामने वाले को। आपके सामने एक भिखारी आया, मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूँ, वो तुरंत जज कर लेंगे, ये इसे शराब पिएगा, ये जाके क्या करेगा, गांजा पिएगा, साले काम नहीं करते हैं, ये नहीं करते हैं। मुझे लगा कि यार ठीक है, मैं भी ऐसा ही सोचता था पहले, लेकिन मैंने एक समय ऐसा आया कि मैंने सोचा दो दिन अपन भीख मांग करके खाते हैं।
अच्छा, भीख मांग कर।
जी, और मैंने दो दिन भीख मांग करके खाई। और मैं आपको सच बता रहा हूं कि मेरा पहला हाथ मांगने के लिए, उठाने के लिए मुझे अपने जीवन का सबसे बड़ा सामर्थ्य मानसिक रूप से लगाना पड़ा, तब मेरी हिम्मत हो पाई कि मांगने के लिए हाथ निकले। तो मैं कई बार सोचता हूं कि जो व्यक्ति भीख मांग रहे हैं वो आदमी कितना अपने मन को, अहम को मार करके आए होंगे। मैं फिर ये कह रहा हूं कि मैं ये नहीं जानता कि उनमें से कौन व्यक्ति कैसे है। हो सकता है कुछ लोग जानबूझ करके उन्होंने इस पेशे को चुना होगा, कुछ की मजबूरियां रही होंगी, लेकिन मुझे लगता है कि जो आदमी मांगने पर उतर आया उसमें हमें तो दिमाग नहीं लगाना चाहिए कि उसका क्या करे ना करे, आपकी जो सामर्थ्य उसको दें,
हाँ, उन सबको हमें एक ही तराजू में तो नहीं तोलना चाहिए कम से
नहीं तोड़ना चाहिए। लेकिन मैं, मेरे को ऐसा लगता है कि कोई आदमी इसी पे आ गया कि वो सिर्फ मांग करके खाना भी है, तो आप यदि समर्थ हैं तो दे दें। मेरा कहने का ये उदाहरण देने का मतलब ये था कि आप जब किसी दूसरी भूमिका में जाकर के उसको समझने की कोशिश करते हैं तो आपको नजर आता है। तो मुझे कई बार ऐसा लगता था कि विद्यार्थी के एंगल से जाकर के, क्योंकि कब सास भी कभी बहू थी, हम भी वहां बैठते थे, हम आज भी बहुत सारे काम करते हैं। जब मैं पूरे देश में घूमा, अलग अलग लोगों से मिला, तो मेरे जीवन के पास अनुभवों की एक छोटी मोटी पूंजी आ गई। उसके बाद में मुझे पढ़ने का और लिखने का ये बहुत पहले से अच्छा लगता था, शौक कह सकते हैं उसको आप। फिर अचानक से एक एक मेरे मित्र हैं, उन्होंने मुझे एक दिन कॉल किया कि आप ऐसे यार ऐसे लिखते पढ़ते हो तो एक काम करो ना कि आप कभी कभी कवि सम्मेलन पढ़ो। तो मुझे लगा कि यार कवि सम्मेलन तो पढ़ा जा सकता है, पढ़ा जाना चाहिए। उसके पहले मैं कई छोटे मोटे कार्यक्रमों में लोग मुझे बुलाते थे तो मैं कई बार जाकर के संचालन कर देता। अब वहां पर लोग मुझे बड़ा अप्रिशिएट करते, मुझे अच्छा लगता क्योंकि उससे मुझे एक मानसिक संतुष्टि मिलती थी, लेकिन मैंने उसको कभी पेशेवर ढंग से बड़े तरीके से नहीं लिया था। फिर चौदह अगस्त दो हज़ार अट्ठारह मानसरोवर में कवि सम्मेलन हुआ और उसमें मुझे बुलाया गया। उन्होंने मेरे को ये नहीं कहा कि आपको कुछ मिलेगा, उन्होंने कहा आपको कुछ मिले ना मिले इसकी कोई गारंटी नहीं। मैंने कहा कोई बात नहीं है। मैं गया, मैंने वहाँ कवि सम्मेलन पढ़ा और वो मुझे बहुत अच्छा लगा, सुनने वालों को भी बहुत अच्छा लगा। तो फिर मुझे एक नज़र ऐसी आई कि शायद इस काम को मैं ठीक ढंग से कर सकता हूँ। हमारे एक बड़े शायर हैं वसीम बरेलवी साहब, वो कहते हैं कि कौन सी बात कब कैसे कहाँ कही जाती है, ये सलीका हो तो हर बात सुनी जाती है। तो मुझे लगा कि यार ये ईश्वर ने थोड़ा ठीक ठाक से सलीका दिया है, क्यों ना अपन इस चीज़ को इस पे काम करना शुरू करें। धीरे धीरे फिर मैंने कोशिश करी कि भाई अब बेसिकली तो मुझे मान लीजिए मोटिवेशन के हिसाब से बुलाना या कवि सम्मेलन करने जाना, लेकिन एक दो मंचों पर गया तो अब बहुत ज़्यादा बुलावे उसके आने लगे, तो अपने आप ही एक पहचान सी बनने लगी है कि भाई आप मंच संचालक के रूप में, उद्घोषक के रूप में भी आप जो है वो जाते हैं। ऐसे करके ये यात्रा शुरू हुई और उसके बाद से धीरे धीरे यात्रा अब जो है वो अनवरत रूप से चलती जा रही है।
आपने एक डेट बताई 14 अगस्त 2018 मानसरोवर के कार्यक्रम की।
जी। जी जी जी।
अगर मुझे याद है तो उससे एक साल पहले, मैं थोड़ा सा पीछे आपको लेके जा रहा हूँ, 2017 शायद मेरी आपसे पहली मुलाकात हुई थी।
जी। जी। जी।
उस समय भी आप याद होगा सालासर में आप गए थे, एक कार्यक्रम था शैलेश लोढ़ा, जो तारक मेहता फेम बड़े कवि हैं, उनका कार्यक्रम था।
जी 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 जी। शैलेश लोढ़ा का, जी। जी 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 जी। जी। जी।
मैंने पहली बार आपको देखा कि कार्यक्रम चल रहा था, बिल्कुल एकदम डल सा कार्यक्रम चल रहा था, किसी का अटेंशन था ही नहीं कि हमें ये कार्यक्रम देखना, सब इंतजार कर रहे थे कि कब शैलेश लोढ़ा आएंगे और उनको सुनेंगे, क्योंकि उन्हीं के लिए लोग आए थे।
जी। सही बात है। जी जी जी।
जो संचालन हो रहा था उनको अपन खराब तो नहीं बोल सकते, क्योंकि हो सकता है कि उन्होंने कभी इस प्रकार का काम नहीं किया हो, तो वो अपनी जिम्मेदारी उस तरीके से निभा रहे थे।
जी।
और फिर अचानक से आपका नाम सुझाया गया, आप कार्यक्रम देखने गए थे और फिर मैंने वहाँ पर उस समय देखा बोलने का जादू कि जैसे आपने स्टार्ट किया, लगभग एक से डेढ़ मिनट में जो लोग आराम से ऐसे इधर-उधर बातें कर रहे थे वो ध्यान से सुनने लगे, जबकि आप जो बोल रहे थे उस समय पे किसी का ध्यान नहीं था, कोई सुन नहीं रहा था।
जी। जी। जी।
अगर सामने वाला पहले से आपकी बातें अच्छे से सुन रहा हो और फिर आप बताएं बातें तो हो सकता है कि वो इम्प्रेस हो जाए, लेकिन सब अपने अपने काम में लगे हुए थे और फिर आप बोल रहे हो फिर अटेंशन आ जाना।
जी।
तो मैं कई बार ये सोचता हूँ कि इसका क्या तरीका है कि सामने वाले जो लोग हैं उनमें बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है सुनने का, ऐसा क्या उन्हें बताया जाए, किस प्रकार से चीज़ों को स्टार्ट किया जाए, क्योंकि बहुत सारे जो लोग देख रहे हैं आज के समय में पब्लिक स्पीकिंग बहुत ज़रूरी है और उसमें सिर्फ बोलना नहीं, सामने वाले जो बैठे हैं वो सुने भी, ये ध्यान रखना ज़रूरी है।
जी। जी। जी।
तो ये क्या तरीका हो सकता है कि स्टार्टिंग में आप कुछ ऐसा करें?
राजपाल जी, वो घटना आपने बिल्कुल सही याद दिलवाई। मैं सालासर किसी काम से गया हुआ था और मुझे पता चला कि आज वहाँ पर शैलेश लोढ़ा जी का कार्यक्रम है। शैलेश लोढ़ा जी तारक मेहता के नाम से बड़े प्रसिद्ध व्यक्ति हैं। मैं भी उस कार्यक्रम को देखने बैठ गया। अब वो जो वहाँ संचालन चल रहा था, जैसी भी चीज़ें थी, तो आयोजकों को किसी ने नाम सुझाया कि यार वहाँ से एक व्यक्ति आए हुए हैं, आप उनको बुला लो। उन्होंने आके मेरे से कहा कि आपको जाना है, तो उसकी कोई तैयारी नहीं थी। एक शुरू से मेरा रहा है कि मैं मंच संचालन करने जाता हूँ तो कोई भी चिट पर्ची या कोई भी अपना प्रिपेयर मटेरियल नहीं लेके जाता। मुझे लगता है कि वो एक्सटेम्पोर हो तो ज़्यादा अच्छा लगता है। वहाँ से फिर आपने बाकी घटना बताई है। तो आपने कहा कि इसमें ऐसा क्या किया जाना चाहिए। मैं आपको मेरे निजी जीवन के अनुभव से बताता हूँ, जैसे आपने देखा होगा सड़क पर बड़े बड़े होर्डिंग्स लगे रहते हैं और कई कई होर्डिंग्स में बहुत कुछ लिखा हुआ रहता है, लेकिन हमारी नजर ऐसे जाते ही निकल जाती है।
हाँ।
और किसी होर्डिंग में कुछ नहीं होता, छोटा सा कुछ भी होता है, लेकिन अचानक से हमारी नजर ठिठकती है, ठिठकती है।
बिल्कुल।
तो वो आदमी का अटेंशन टाइम जो है वो दो से तीन सेकंड का होता है किसी भी बड़ी फोटो पे, किसी भी चीज पे। और एक बार आदमी का अटेंशन वहां आ गया तो फिर आदमी को वहां थोड़ा सा ठिठक, आपने ठिठका दिया ना, रोक दिया ना, फिर आप उसको अपने साथ कनेक्ट कर पाओगे।
हाँ।
सामने बैठे व्यक्ति को जब आप उसको समझ में आने वाली या उसको आकर्षित करने वाली या उससे जुड़ी हुई सी कोई बात करते हुए दिखते हैं तो वो आपको सुनने की कोशिश करता है।
हम्म।
देखो, आप अनुभव करना, कई बार आप ऐसे घर में चले जाते हैं जिस घर का एम्बियंस या वहां की चीजें वो बहुत अजीब सी हो, तो हमें अच्छा भी लगता है और घुटन भी होने लगती है।
हाँ।
हम ऐसी पार्टी में चले गए जो पार्टी हमारे लेवल के बहुत ऊपर है, तो मन करता है चलो रे यार यहाँ से निकलते हैं बाहर। हम गांव के लोग हैं, स्वामनी वामनी होती है वहां, देखो हम क्या एंजॉय करते हैं, बालाजी की स्वामनी होती है, मस्त अपन एंजॉय।
सही बात है, बिल्कुल।
आपको सामने बैठा व्यक्ति के साथ में आपको ये समझना पड़ेगा कि सामने बैठे हुए व्यक्ति जो हैं उनको कौन सी बात अच्छी लगेगी, कैसी सी बात अच्छी लगेगी, और फिर मैं सारा श्रेय हिंदी को दूंगा। हिंदी के पास इतना जादू है, उसके पास इतनी, उसकी जो शब्द रसोई वो इतनी समृद्ध है, उसमें ऐसे ऐसे मिष्ठान है। आप यदि थोड़ा सा हिंदी को समझ करके उसके लालित्य के साथ में उसको बोलना शुरू कर देंगे तो वो अपने आप अपने आलेप में सबको ले लेती है, अपने आप आलिप्त कर लेती है, अपने आप अपने अंदर घेरे में ले लेती है। और एक बार कोई व्यक्ति आपके घेरे में आया, उसके बाद में उसको जैसे बहाना है आप बहाते चले जाएं। तो ये हिंदी का जादू है, हिंदी की ये मान्यता है, और मुझे ऐसा लगता है कि वही एक तरीका होता है जिससे लोगों को आप जोड़ पाते
नहीं, हिंदी की बात आई तो आप जब हिंदी बोलते हैं मंच पे तो लोगों को ऐसे देखने में ऐसा फील होता है कि आप हिंदी के प्रोफेसर हैं, अच्छी हिंदी आप बोलते हैं।
<laughs> मुझे बहुत सारे लोग ऐसा कहते भी हैं।
लेकिन जहाँ तक मैं आपको जानता हूँ, आपकी हिंदी लिटरेचर की कोई उस तरीके की पढ़ाई है नहीं।
जी, हिंदी से मेरा कोई वास्ता ही नहीं है राजपाल जी।
तो फिर आप कवि भी हैं, कविताएं लिखते हैं, वो भी मैंने आपकी कुछ सुनी है, वो भी आप एकदम शुद्ध हिंदी में लगती है।
जी जी जी
आप मंच पर बोलते हैं तो मैंने कभी नहीं सुना कि आप कुछ ऐसा बोल रहे हो जिसे देखकर लगे कि यार ये हिंदी थोड़ी ठीक जम नहीं रही है।
जी।
तो ये कैसे?
देखिए, मैं इसको भी थोड़ा सा इसको मानेंगे आप, कई लोग कहते हैं कि पुनर्जन्म होता है कि नहीं होता है, पर मेरे जी निजी जीवन से मैं कह सकता हूँ पुनर्जन्म होता है, क्योंकि मैंने इस जन्म में हिंदी का है भी नहीं पढ़ा है। ईमानदार से बताऊं, जो दसवीं तक अपने ग्यारहवीं बारहवीं तक जो भी अपने सामान्य हिंदी चलती थी एक विषय के रूप में, वो मैंने पढ़ा केवल, उसके बाद में कभी नहीं पढ़ी। यदि आप ग्रेजुएशन देखते हैं तो ग्रेजुएशन मेरा कॉमर्स से है, उसके बाद में यदि पीजी देखेंगे तो वो मैनेजमेंट में है, एमबीए के हिसाब से मान लीजिए। फिर आप लॉ के हिसाब से देखेंगे तो लॉ में एलएलबी मान लो, एलएलएम मान लो, या डिप्लोमास देखेंगे तो वो योग के हो गए या अलग चीज़ों के हो गए। हिंदी का कभी कोई वास्ता नहीं रहा, लेकिन हिंदी पता नहीं मुझे क्यों बहुत आकर्षित करती थी, क्योंकि शब्दों को अभिव्यक्त करने के लिए, आप इसको यूं समझ लें थोड़ा सा कि दुनिया में ऐश्वर्या राय कितनी खूबसूरत है, विश्व सुंदरी उसको लोग कहते भी हैं और वो है भी, लेकिन आपको अपनी माताजी से सुंदर लगी वो कभी भी?
बिल्कुल। बिल्कुल है। नहीं नहीं, माँ से सुंदर कोई लग नहीं।
कभी भी नहीं लगी। माँ से सुंदर कुछ नहीं हो सकता। मुझे लगता है हिंदी हमारी माँ है और उसको जब जब आप पढ़ते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि आपके अंदर के उद्गार भाव जो हैं उसके साथ जुड़ते हैं, कनेक्ट होते हैं। मैं मदर बोलूं और मैं माँ बोलूं, आप सोचिए कि एक हिंदी का जादू था कि नॉर्मली तो बोला अंग्रेजी में गया था, my brothers and sisters, Chicago में स्वामी विवेकानंद ने यही तो बोला था माय ब्रदर। वहां सब लोग क्या बोल रहे थे, लेडीज एंड जेंटलमैन।
हम्म।
उन्होंने बोला माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, मेरे भाई बहन। तो ये जो अंदर का भाव कनेक्ट होने वाली बात है, मुझे लगता है कि हिंदी में वो जादू होता है कि सामने बैठे व्यक्ति में और आपके, वो दोनों को एक प्लेटफॉर्म पर ले आता है, एक मानसिक स्तर पर ले आता है। जहां एक बार मानसिक स्तर मिला वहां से चीजें करने लगती है। तो हिंदी का मैं क्लियर बोलता हूं कि मेरा इसमें कोई रोल नहीं है। मुझे पता नहीं कोई पिछले जन्म से आई है या प्रेम रहा और पढ़ने की आदत रही उसकी वजह से आई है, ईश्वर जाने कहाँ से है, लेकिन हाँ मुझे अच्छा लगता है हिंदी। रही बात, आपने कहा कि आप कविताएं लिखते हैं, मैं कविताएं लिखता हूँ और सामान्यतः कवि मंचों पर मुझे प्रेम का कवि कहा जाता है, लेकिन मैं प्रेम के अलावा भी बाकी विषयों पर लिखता हूँ। और कविता की बात सिंपल सी इतनी सी है कि इसको दो लाइन में कह सकते हैं कि आंसू यदि आंख से निकले तो कायर, और आंसू यदि जुबान से निकले तो शायर।
क्या बात है,
जो आप देखते हैं, जो आप अनुभव करते हैं, उसको अपनी जुबान से निकाल दें, लेखनी के माध्यम से लिख डालें, तो फिर वो आपका काम हो जाता है, वहां से आपकी कविता बनती है। हाँ, एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा इस इंटरव्यू को देखने वाले लोगों से कि हिंदी की भी एक ग्रामर है, उसकी भी एक एक भाषा है, उसका भी एक पूरा तरीका होता है, वो लय भी है, ताल भी है, तो वो वैसे बने तो बहुत शुद्ध लगती है।
पूरा तरीका।
अब चूंकि मेरी वो पढ़ी हुई नहीं थी, तो मेरे को मैंने एक ही तरीका निकाला कि मैं जो भी लिखता हूँ उसको गुनगुनाता हूँ, उसको गाता हूँ, मैं मेरी अपनी धुन में गाता हूँ।
हम्म हम्म।
जब मैं गाता हूँ तो मुझे लगता है कि बहुत सारे शब्द अटकते हैं, उन अटके हुए शब्दों को ठीक कर दो। जिस समय आप एकदम आपको लगेगा अंदर से कि लय में गा रहे हो, आप आश्चर्य करोगे सर इस बात को सुन करके, वो व्याकरणीय दृष्टिकोण से बिल्कुल शुद्ध लिखा जाएगा। इसलिए आपको यदि बहुत ज्यादा उसका ज्ञान नहीं है तो आप तो उसको मन में गा करके गुनगुनाइए, पढ़िए। आप सोचिए बाबा तुलसी की इतनी मोटी रामायण है, आप आप घर जाकर उसको देखना, आपके दर्शकों के माध्यम से जो सुन रहे हैं उनको भी बताइएगा कि रामायण इतनी मोटी है, हर चौपाई सोरठा एक भी में व्याकरणीय अशुद्धि नहीं है। मतलब यहां तक कि, कि उनकी हर उसके चौपाई में मात्रात्मक हजारों लाखों चौपाइयां हैं, सब में मात्रा तक समान है। तो बाबा तुलसी तो कितने बड़े वो थे। अब मुझे नहीं लगता कि उन्होंने उस समय बैठ करके कोई व्याकरण पढ़ी होगी का, उन्होंने मन से लिखा, मन से गाया और वो इतना शुद्ध हुआ कि अपने आप चीजें बैठी। तो हिंदी का ये जादू है कि उसको आप थोड़ा सा मन से गा लेंगे, गुनगुना लेंगे और अंदर की आपका आत्मा का तराजू तोल करके बता देगा कि यहाँ पर शुद्ध हो, यहाँ शुद्ध हो। फिर भी मैं ये दावा नहीं करता बिल्कुल भी कि मैं बिल्कुल ही शुद्ध बोलता है लिखता हूँ, मेरे से बहुत सारी गलतियां होती होंगी और होती ही हैं और होती रहेंगी, लेकिन फिर भी लोगों को पसंद आती है, उनका प्रेम मिलता है, तो मेरे लिए एक आशीर्वाद के रूप में होता है।
बिल्कुल, आपकी जो हिंदी है वो काफ़ी अच्छी भी है, साथ में शुद्ध होने के साथ साथ में क्या है कि वो लोगों को समझ में भी आती है, वो उसे कनेक्ट भी कर पाते हैं। मैं थोड़ा सा ट्रैक चेंज करके आपके जो मंच के अनुभव रहे हैं, मुझे लगता है कि मंच के ऊपर सामने से जो दिखता है उससे कहीं ज़्यादा कुछ घटित होता है।
जी। जी। <laughs> हाँ, बहुत कुछ होता है।
हाँ, तो मैं एक बार आपका ट्रैक थोड़ा सा लाना चाहूँगा कि जो पॉलिटिकल इवेंट्स हैं उनके ऊपर मैं आना चाहूँगा कि उनमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बड़े-बड़े लोग जिनके साथ में आपने एक्सपीरियंस किया है।
जी। जी। जी।
और हमारे देश में वैसे भी जो पॉलिटिकल लोग हैं उनके लाइफ में हमें थोड़ा सा इंटरेस्ट रहता ही है कि वो किस प्रकार से है।
ज़्यादा रहता है। जी।
आपने अगर देखें तो राजस्थान में अशोक गहलोत, वसुंधरा राजे ने लंबे समय तक राज किया है।
जी बिल्कुल, हाँ, हमारे पैदा होने के बाद से लगभग लगभग हमें तो यही समझदार होने के बाद यही दोनों दिख रहे हैं।
एक वर्तमान में मुख्यमंत्री है, एक पूर्व मुख्य, हाँ
जी।
ये दिख रहे हैं।
जी।
आपने दोनों के साथ में कार्यक्रम किया है,
जी बिल्कुल। जी।
क्या आप उनको समझ पाए?
देखिए, राजनीतिक दृष्टिकोण से तो उनको समझ पाना मुझे लगता है कि मेरे लिए संभव नहीं है, क्योंकि बहुत कम सा समय मंच पर आपको मिला है, इतने में नहीं समझ पाएंगे। But as a human being जो है वो मैं दोनों को थोड़ा थोड़ा समझ पाया हूँ, क्योंकि दोनों के साथ मैंने कई बार कार्यक्रम किए हैं।
हाँ,
जैसे अशोक गहलोत जी हैं, वो बड़े सरल से व्यक्ति हैं। राजनीतिक दृष्टिकोण से वो कितने तेज हैं आप अच्छे से जानते हैं, जादूगर कहा जाता है उनको राजनीति का, और है भी वो राजस्थान ही, राजस्थान के बाहर भी उन्होंने अपना जादू दिखाया राजनीति में।
जादूगर कहा जाता है। बिल्कुल।
लेकिन वैसे देखा जाए तो बड़े सरल व्यक्ति हैं। मैं एक एक दृष्टांत बताता हूँ। आप देखो कि मंच पर कितना कितना सामान्यपन रहता है, कितना रो फॉर्मेट रहता है। हमारा राजस्थान गौ सेवा समिति का एक आंदोलन चल रहा था, पूज्य दिनेश गिरी जी महाराज उसके अध्यक्ष हैं, मैं उसका प्रवक्ता था, मंच संचालन मेरे पास था। राजस्थानी नहीं भारत के बड़े जो सन्यासी हैं, साधु हैं, वो सब इकट्ठा होकर के गौ माता के लिए धरना दे रहे थे। कार्यक्रम का संचालन मैं कर रहा था। अचानक से हमें सूचना मिली कि साहब स्वयं मुख्यमंत्री मंच पर आने वाले हैं।
अच्छा, आपको उसका आइडिया नहीं था पहले?
उसका पहले कोई आइडिया नहीं था। तो मेरे को पास महाराजा, महाराज ने कहा कि यार अचानक से मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम बना है, तो अब मुख्यमंत्री हैं तो आपको
आप मना थोड़ी करेंगे कि आप नहीं आ सकते।
आनी और आपको गरिमा वगैरह अचानक से उनका प्रोटोकॉल में आया, वो कुत्ते उत्ते और उन्होंने साहब पूरा चेक वेक करा, फटाफट मुख्यमंत्री जी दो घंटे के अंदर आ गए।
बिल्कुल, आपको बहुत ध्यान रखना पड़ता है।
आए ही नहीं, खुद के साथ में अपने पाँच छः मंत्रिमंडलीय सदस्यों को लेकर के भी वो वहां पहुंचे। दो ढाई घंटे तक वो मंच पर रहे भी। जब उनको बुलाना था तो हमारा विषय ये था भाई गौ माता के लिए कुछ अच्छा हो, और आंदोलन भी इसी बात का था कि भाई सरकार जो वो छह महीने के लिए गौ माताओं के लिए अनुदान देती है, इस अनुदान को बढ़ा करके नौ महीने करे, क्योंकि तीन महीने तो हमारे क्या है कि इंद्र देवता बरस जाते हैं, राजस्थान में बारिश से हरा चारा हो जाता है, तो तीन महीने का काम तो निकल जाता है, नौ महीने बड़ा संकट होता है, उन गौ माताओं को पालें कैसे ऐसे में। तो आंदोलन इस बात का था कि इसको छह महीने के बजाय बढ़ा करके नौ महीने किया जाए, कुछ और मांगे भी थी। मुख्यमंत्री आए तो मुझे अब ये लगा कि अचानक से मुख्यमंत्री आए और मैं इनको बोलने के लिए बुलाऊं। एक चीज और मैं कि मन संचालन इस बात से बेहतर नहीं बनता है, मेरा जो निजी अनुभव है कि आप कितना लच्छेदार या कितना बढ़िया बोलते हैं, मन संच कितने उसके अंदर आप डायलॉग मारते हैं, शायरी बोलते हैं, इससे मन सं, मन संचालन इस बात से बनता है कि वहां उस मंच पे होने वाले कार्यक्रम को आपने सारे सूत्रों में कितना पिरोया हुआ है।
हम्म, हम्म।
तो मैंने जब मुख्यमंत्री जी को बुलाया, उनका मैंने उनको आमंत्रण देना था, तो मैंने उसकी शुरुआत, मुझे एग्जैक्टली तो नहीं बट कुछ कुछ यूँ सी याद करी। मैंने कहा अब मैं जिन व्यक्तित्वों को बुलाने जा रहा हूँ उनको राजस्थान का गांधी कहते हैं, क्योंकि राजनीति में सादगी का उनको पर्याय माना जाता है और वो स्वयं अनेक मंचों पर कह चुके हैं कि मैं गांधी का फॉलोअर हूँ।
हम्म, हम्म।
तो गांधी सत्य, अहिंसा, न्याय इनको मानने वाले थे। और गांधी जी का एक कोट है, गांधी जी ने एक समय कोट किया था, मैंने वहां मन से ही कहा, मैंने कहा गांधी जी ने कहा था कि यदि इस राष्ट्र में से वेद लक्षणा गौ माता को निकाल दिया जाएगा, उनकी सेवा को निकाल दिया जाएगा, तो उसके बाद में हिंदुस्तान में जिंदा लोग और होने वाले काम सारे ऐसे होंगे जैसे मृत लाशें घूम रही हैं, और ऐसे लाशों के राष्ट्र पर मुझे कभी भी कोई मानवता का निर्माण होते हुए दिखता नहीं है। तो मैंने कहा जिन गांधी को आप अपना आदर्श मानते हैं वो गांधी ये कहते थे कि गाय की सुरक्षा इतनी ज्यादा जरूरी है कि राष्ट्र की परिकल्पना उसके बिना संभव नहीं है। तो उन्हीं के एक गांधीवादी नेता के रूप में आज आप हैं और मुझे लगता है कि राजस्थान के वर्तमान के सबसे सक्षम व्यक्ति हैं। तो गोमाता आपसे ये अपेक्षा करे कि उनका काम आपके द्वारा होना चाहिए, तो मैं इसमें समझता हूं कि कोई अतिशयोक्ति नहीं है। और मैं इस भाव के साथ में कि इतनी गोमाताएं और उनको पालने वाले इतने संत आशाओं के दृष्टिकोण से हमारे मुख्यमंत्री के लिए यहाँ पर आए हैं, मैं मुख्यमंत्री जी को आमंत्रण देता हूं कि वो पधारें। मुख्यमंत्री जी जब उठ करके आए मंच के पास में तो मेरे को साइड में लेके कान में कहते हैं, बोले बहुत कल्डी भूमिका बनाई। <laughs> मतलब उनका ये था कि बोले भूमिका तूने इतनी ज्यादा बनाई है, कोई ज्यादा नहीं बना दी क्या विनोद में।
हाँ।
लेकिन मुझे बड़ा आनंद आया कि इतना बड़ा व्यक्ति इतने विनोद के साथ में। और फिर अच्छी बात ये रही, मैं धन्यवाद करना चाहूंगा मुख्यमंत्री जी का, उन्होंने उस भूमिका को जो बनी थी उसी को ऊपर चलते हुए सबसे पहले आते तो ये कहा कि ये जो संत बैठे हैं मैं इनसे चाहूंगा कि आप अपने घर जाएं, आप धरना करेंगे तो हम किस काम के हैं। और तुरंत उन्होंने उस अनुदान को बढ़ाकर छह महीने से नौ महीने का कर दिया। एक ये घटना है, बहुत सारी ऐसी घटनाएं होती है। अब आप सोचो, मैं वसुंधरा जी के साथ एक कार्यक्रम कर रहा था, उसमें बड़ी एक जोरदार विनोद की घटना थी, उसमें भी कोई ऐसी चर्चा चली तो मुख्यमंत्री जी ने मुझे मंच पर आकर के मेरे कान में कुछ ऐसी चीज़ कही कि मैं उसको पब्लिक डोमेन में तो नहीं रखना चाहूँगा, लेकिन वो भी बड़ी विरोध वाली सी घटना थी। मैंने द ग्रेट खली के साथ प्रोग्राम करा, तो ग्रेट खली को मेरी क्या इमेज थी कि एक इतना बड़ा आदमी जिनसे हाथ मिलाओ तो ऐसा लगता है कि हाथ रजाई में सी जा रहा है, वो साढ़े सात फीट की उनकी हाइट, ये शरीर उनका, मुझे लगा यार बड़ा हार्ड आदमी होगा।
हाँ।
लेकिन दो दिन लगभग हम लोग साथ रहे और उनको भी एक अवार्ड मिला था, मुझे भी एक अवार्ड मिला था साथ में। और होटल में रुके तो वो नाराज हो गए, क्योंकि होटल के जो कमरे थे उनका बेड छः साढ़े छः फीट का होता है, अब खली जी साढ़े सात फीट के, तो उनके पैर बेचारों के बाहर निकले।
हाँ, उनकी हाइट।
बाथरूम में नहाने गए तो जो फॉल सीलिंग है वो टच हो गई, फवारा चलाए तो मुंह पे आके गिरे छत की बजाय, तो वो उखड़ गए थे मतलब। तो हमने वो होटल वालों से कहा कि यार कुछ दूसरी व्यवस्था करो, उन्होंने एक स्वीट रूम खुला करके उनकी थोड़ी व्यवस्था करी, उनका मूड उखड़ा हुआ था। तो मैंने उनसे कहा कि आप आइए, कवि सम्मेलन है। तो उसमें क्या था कि मेरा सोलो कवि सम्मेलन था अकेले का, मुझे अकेले दो ढाई घंटे बोलना था और उनका मूड उखड़ा हुआ था, तो उनका मन ही नहीं था बैठे। उन्होंने कहा मैं इवेंट में ही नहीं आऊँगा। फिर जो बुलाने वाले थे उन्होंने कहा साहब इवेंट में तो आइए, इवेंट में आए, लेकिन उन मेरे से किसी ने कह दिया कि इनका मूड बिल्कुल उखड़ा हुआ है। तो मैंने वो जो ही आकर के कि दो मिनट आएंगे चले जाएंगे, वो दो मिनट आए उतरने लगे, तो मैंने उनसे कहा कि आप सामने सोफा पड़ा है उस पर बैठिए। तो कहते हैं मेरे को कविताएं समझ में नहीं आती।
अच्छा। हाँ, वो रेसलर आदमी कविताओं से।
तो मैं और रेसलर आदमी, उन्होंने तो मुक्के बरसाए हुए, उनके साथ में उनकी धर्मपत्नी भी थी, वो पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री की एक्ट्रेसेस हैं, और उनकी बड़ी प्यारी सी बिटिया, पाँच छः साल की बिटिया उनके साथ थी। तो मैंने उनसे मन से ही बोला, मैंने वहाँ से मैंने कहा सर आपको केवल मुक्के पसंद आते हैं, कविताएं पसंद नहीं आती हैं, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि इस मुक्के बरसाने वाले फौलादी खली के अंदर भी एक बहुत प्यारा सा दिल है, क्योंकि ये नहीं होता तो ये जो आपके साथ में आपकी पत्नी है ये नहीं होती, और ये वो दिल नहीं होता तो ये बिटिया भी नहीं होती।
हाँ।
तो उनको थोड़ा सा अच्छा लगा। तो मैंने कहा आप एक काम करिए, बैठिए थोड़ी देर, एक दो मुक्तक सुनिए, फिर आपको ठीक लगता है तो अच्छा, वरना तो उठ के चले जाइएगा। खली बैठे। उसके बाद में चूंकि मुझे लगा कि इस समय प्रेम ही गाया जाना चाहिए, क्योंकि जो आदमी मुक्के बरसाता, तो मैंने वहाँ पर प्रेम की कविताएं गाई और उनको इतनी अच्छी लगी कि उसके बाद में उठे, फिर अच्छे मित्र बन गए, फिर बातचीत कर उन्होंने कहा कि मैंने पहली बार बैठ करके ऐसे कवि सम्मेलन में कविताएं सुनी और मुझे बहुत अच्छा लगा।
हाँ।
ये मैं मेरा दुर्भाग्य माने चाहे सौभाग्य माने जो माने, लेकिन शेखावाटी में मैंने बहुत ज़्यादा कवि सम्मेलन नहीं किए, केवल दो कवि सम्मेलन मैंने पढ़े हैं। एक तात्कालिक अभी कवि कुमार विश्वास जी का था, एक पहले एक शेखावाटी साहित्य संगम का था। तो ऐसे बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हैं, और भी कई सारे एक्सपीरियंसेस रहते हैं। मैं आपको और थोड़ा सा लेके जाना चाहूँगा। मैं नोखा में कार्यक्रम कर रहा था, नोखा का बड़ा कार्यक्रम था, राधाकृष्ण जी महाराज की नरसिंह का मायरा था, वहाँ पर तीन दिन से चल रहा था। तीसरा दिन जब हुआ तो जो ही प्रोग्राम फिनिश हुआ, एक एक व्यक्ति आए, उनके साथ में एक वृद्ध महिला भी थी, तो दोनों ने मेरे को बुलाया। तो मैं उनकी वेशभूषा से समझ गया कि खेतीहर लोग हैं। तो माता जी आई और उन्होंने अपनी लुगड़ी होती है, हमारे गांव में लुगड़ी देखते हैं, ऐसे लुगड़ी कैसे गांठ लगा के रखती है महिलाएं, तो उन्होंने लुगड़ी की गांठ खोली और उस गांठ में से एक सौ का नोट निकाला और निकाल करके चुपचाप मेरे हाथ में देके कहती है कि इन दिखा जे मत कोई, तू ले ले।
हाँ। अच्छा।
अब आप सोचो राजपाल जी की जब कवि सम्मेलन करने मन संचालन करने जाता हूँ तो हम अच्छा पेमेंट लेते हैं, मैं अच्छा पेमेंट लेता हूँ मतलब सामान्यतः, और लेकिन वो जो सौ रुपये थे वो मुझे ऐसा लगा कि यार ये मेरी कमाई है। मैंने उसको अपनी फेसबुक पोस्ट में भी डाला था कि वो सौ रुपये जो थे वो इतने मन से थे। और आप सोचो कि उन्होंने कहा मैं तीन दिन से बैठा तेरे को बैठ करके सुन रही हूँ, मारवाड़ी में उनको नोखा की मीठी सी आवाज़ होती है उनकी बीकानेर साइड की।
हाँ।
तो मुझे लगा कि शायद मेरे काम की सार्थकता है कि एक सामने बैठी हुई माँ को इतना अच्छा लगा कि उसने अपनी लुगड़ी में से निकाल करके मुझे सौ का नोट दिया। तो ये मेरे लिए बहुत ही अद्भुत अनुभव था। एक और अनुभव ऐसा सा बताता हूँ आपको मैं, सुदूर आपके महाराष्ट्र में एकदम कॉर्नर में एक जगह है नंदुरबार, नंदुरबार एक जिला है, वहाँ पर एक घूमर का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था। घूमर का एक बड़ा वर्ल्ड रिकॉर्ड कार्यक्रम था जिसके अंदर मतलब दस बारह हज़ार लोग थे और उस कार्यक्रम का मैंने संचालन किया।
अच्छा।
तीन चार घंटे से मैं बोल रहा था वहाँ पर, और होते होते जब लास्ट में वहाँ के उस मराठी फिल्म इंडस्ट्री के बड़े बड़े स्टार्स थे, पॉलिटिशियंस थे, वहाँ के नेता, मंत्री, विधायक, पुलिस, एसपी, बहुत सारे लोग थे। कार्यक्रम लगभग अपने अंतिम दौर में था, तो इतने में एक महिला ने मुझे आवाज़ दी। मैंने अभी तक वो पोस्ट फेसबुक पे भी नहीं डाली है, मैं आप बोलेंगे तो आपको वो चित्र उपलब्ध कराऊंगा, मेरे पास वो पड़े हैं।
बिल्कुल सर।
एक महिला ने मेरे को बुलाया तो मैंने देखा कि बहुत ही अच्छे से अटायर में, बहुत अच्छी वेशभूषा में, जिनको देख करके कह सकते हो एक सक्षम परिवार की जो है वो महिला है। और चूंकि स्टेज थोड़ा ऊपर था तो उन्होंने बार बार मेरे को आवाज़ दी, तो मैं ऐसे झुक करके नीचे उनकी तरफ गया। तो उन्होंने कहा कि मेरे को कुछ पैसे दो।
तो मेरे जो साथ वाले थे टीम में, जो मेरे से पैसे मांगे सामने से, एक में सौ रुपये मिले, दूसरे से मांगे।
अच्छा, आपसे पैसे मांगे सामने से?
तो मेरे को भी ये लगा कि यार ये क्या है, मतलब ये पैसे कैसे, क्योंकि वो कोई गरीब सी भी नहीं दिख रही थी। अब मेरे साथ सिक्योरिटी वाले उन्होंने कहा नहीं नहीं आप इसको ऐसे रहने दो। मैंने उनसे कहा रुकिए आप। तो मैंने जेब में हाथ डाल करके देखा तो मेरे दो सौ रुपये का एक नोट था। मैंने वो दो सौ रुपये का नोट निकाल करके उनको दिया, तो उन्होंने लिया, उसको हाथ से लगाया और मेरे से कहा कि लेते समय कुछ लोगों ने उसके फोटोग्राफ्स भी लिए थे, वो फोटोग्राफ्स मेरे पास आए थे। उन्होंने कहा कि बेटा मुझे इतना अच्छा लगा है सुन करके, महाराष्ट्र में तुम आए हो, राजस्थान से हो, कि मैं ये दो सौ रुपये लेकर के जाऊंगी और इनको जो मेरी तिजोरी है या जो मेरे पूजा का स्थल है वहां रखूंगी, और जैसे मैं मेरे परिवार के लिए कामना करती हूँ कि भाई मेरे परिवार की धन संपत्ति लक्ष्मी बढ़े, वैसे वैसे बेटा मैं मैं वहां से बैठ करके ये कामना भी करूंगी कि तुम्हारी भी संपत्ति, तुम्हारी भी लक्ष्मी जो है,
हम्म। अच्छा, ये भी आशीर्वाद का एक अलग तरीका है।
ये ये एक आशीर्वाद का बिल्कुल, आपने कभी सुना है इस तरह का आशीर्वाद का?
नहीं नहीं, मैंने नहीं सुना इस तरह।
मैंने भी नहीं सुना था। उन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया। अब मैं नहीं जानता कि सत्यता क्या है, लेकिन उस दिन की घटना के बाद मैं आपको सच बता रहा हूं कि मतलब मुझे माँ लक्ष्मी की अच्छी कृपा है। मतलब ठीक है, अपन को वैसे भी कोई बहुत खर्चे वर्चे वाले आदमी नहीं, थोड़े में संतुष्ट भी हो जाते हैं, बट मैं बड़े मजे में हूँ उसके बाद से। अब वो उनके आज दिए गए आशीर्वाद का फल था या क्या था, I don't know, लेकिन वो मेरे लिए एक बिल्कुल नया अनुभव था और ऐसे अनुभव लगभग लगभग हर जगह ही मिलते हैं।
आपके साथ में ऐसे अनुभव तो, क्योंकि आप बहुत जगह पर कार्यक्रम करते हैं, होते ही हैं।
जी।
जब पॉलिटिक्स की बात चल रही थी तो आप थोड़ा सा बाकी चीज़ों पर आ गए।
जी।
एक जो नाम है, मैं जब आपके फेसबुक पे देख रहा था पोस्ट, मुझे लगता है कि उनके साथ में ज़रूर कुछ तो हुआ होगा, क्योंकि वो काफ़ी अलग आदमी है पॉलिटिक्स में, Ramdas Athawale.
जी। जी। जी।
उनको मैं जब भी टीवी पर सुनता हूँ, उनकी बातें जब भी सुनते हैं तो वो चाहे, मैंने ये देखा है संसद में कि वो जिसके पक्ष में बोल रहे हैं वो भी हंस रहे हैं, जिनके खिलाफ बोल रहे हैं वो भी हंस रहे हैं।
<laughs> जी। हाँ। हाँ। विपक्ष वाले।
तो ऐसे कलाकार आदमी के सामने वो कैसे थे?
राजपाल जी, Ramdas Athawale एक ऐसे पॉलिटिशियन हैं रामविलास पासवान के बाद में, जिनको पॉलिटिक्स की हवा समझ में आ जाती है। रामविलास पासवान ने आपने देखा होगा कि जब जब पॉलिटिक्स की बात होती थी, वो जि, जिसकी सरकार बनने वाली थी पहले ही चुनाव के पहले उसके साथ हो लेते थे।
हाँ।
Ramdas Athawale भी ऐसा ही करते हैं। छोटी सी पार्टी है लेकिन केंद्रीय मंत्री, वर्तमान में भी मोदी सरकार में केंद्रीय मंत्री है।
बिल्कुल।
जोधपुर में कार्यक्रम चल रहा था, Ramdas Athawale वहां पर आए। तो <clears throat> Ramdas Athawale के बारे में मैं, चूंकि संसद में हम सबने उनके वीडियोस देखे, सोशल डोमेन में बहुत सारे होते हैं, तो मुझे लगता था कि ये सोशल मीडिया पर या संसद में अपने भाषण को देते समय ऐसे बोलते हैं, लेकिन मैं आज, हाँ, लेकिन मैं आज आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं, उनका स्टाइल ही वही है बोलने का, उनका वही स्टाइल है बोलने का।
हाँ, कविता के फॉर्मेट में। अच्छा।
वहां आए और आकर के कहते हैं कि कोई एक मतलब अच्छा कार्यक्रम चल रहा था, तो मुझे पहला सा उनका याद आता है, वो ऐसे आ, आ, हमारी जो सरकार है उसका नाम है मोदी और हम आपको ले लेंगे गोदी। मतलब उनका उनका जो है वो ये लिरिकल फॉर्मेट पे बोलने का है। उन्होंने लगभग पंद्रह मिनट भाषण दिया, वो इसी फॉर्मेट में था, इसी तरीके से था।
वो इसी तरीके से बात
चूंकि उसमें तुकबंदियां इतनी ज्यादा हैं, इतनी ज्यादा तुकबंदियां हैं कि सुनने वाले को मजा आता है।
हम्म।
वो आपकी आलोचना कर रहे हैं कि आपके पक्ष में, लोगों का ध्यान ही नहीं जाता। राहुल गांधी का आपने देखा होगा, वहां बोल रहे थे, सामने सोनिया जी बैठी थी, राहुल जी बैठे थे, और वो बोल रहे थे कि आ, हमारी बन गई है सरकार और आपका निकल गया दिवाला, लेकिन हो सकता है कि आपको फिर से सरकार आ जाए, लेकिन हम आने नहीं देंगे।
हाँ।
वो उनका स्टाइल ऐसा होता है।
हाँ।
Ramdas Athawale जी का तो वहां जब मैंने पूरा सुना तो मैं मतलब मंच की मर्यादा होती है कि आप नहीं हंस सकते, लेकिन हम भी मंच पे सब खड़े खड़े हंस रहे थे, जनता भी हंस रही थी। उन्होंने अपना भाषण दिया और चल दिए। बड़े सरल आदमी है, वो भी बहुत सरल आदमी है, खूब अच्छा उनके साथ एक्सपीरियंस रहा।
नहीं, उनका मैंने देखा है कि बहुत खुले मन से वो बोलते हैं संसद में।
हाँ।
वो एकदम मतलब कितनी आसानी से बोलते हैं कि पहले आपकी सरकार थी, मैं आपके साथ था, इधर मुझे पता लगा इधर है तो मैं इधर आ गया, अब आपका नहीं बनने देंगे।
<laughs> अब इनकी इधर आ गए। ऐसे देखो, पॉलिटिक्स में ऐसे लोगों से नाराजी नहीं होती किसी की भी, क्योंकि पॉलिटिक्स में क्या होता है कि बाहर से, मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, जितने लोग इसको वीडियो को भी देख रहे हैं, आप पॉलिटिक्स को लेकर के कभी अपने मन में बहुत गंभीर मत बनिए, क्योंकि मैंने बहुत सारे पॉलिटिशियंस के साथ में प्रोग्राम्स किए हैं, ये अंदर से बिल्कुल हमारे जैसे ही हैं, जैसे हम लोग पॉलिटिक्स को एंजॉय करते हैं, ये लोग भी वैसे ही इंजॉय करते हैं।
हाँ।
अभी अभी आपने हमारे मुख्यमंत्री जी का एक स्टेटमेंट सुना होगा, बोलिए मोदी जी कह रहे हैं कि अशोक गहलोत मेरा मित्र है, मित्र है और मेरी ऐसी तैसी करेंगे। ये उनका ऑफिशियल स्टेटमेंट है सोशल डोमेन में। ये लोग बड़े सरलता से रहते हैं, बड़े मजे से रहते हैं, और मैंने तो बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम किए हैं जिसमें दोनों तरफ के लोग बैठे रहते हैं। मैं आपको बताऊं राजपाल जी, इतनी मित्रतापूर्ण काम होता है। और पॉलिटिशियंस को थोड़ा सा देखो, थोड़ा सा उनके प्रति हम लोग बहुत कठोर हैं सर, उनको चाहे जो गाली निकाल देता है, चाहे जो बोल देता है, इतनी कठोरता उनके लिए आवश्यक नहीं है, क्योंकि वो भी इंसान है और वो काम करते हैं, उनके काम का तरीका अलग होता है।
हाँ।
लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि पॉलिटिकल लोगों के साथ काम करने का अपना इंटरेस्ट है, अपने मजे। जैसे जेपी नड्डा जी हैं, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, मैं उन, मैंने उनका एक कार्यक्रम किया तो उसमें उनका पूरा परिवार था, और उनकी वाइफ जो है मल्लिका नड्डा, वो बड़ी विदुषी महिला है, बहुत पढ़ी लिखी है। तो जब पूरा कार्यक्रम हो गया, जेपी नड्डा जी का तो प्रोटोकॉल होता है, उनको जेड प्लस श्रेणी की सुरक्षा, और तो उन्होंने कार्यक्रम किया, उन्होंने भी आराम से आशीर्वाद दिया कि बेटा बहुत अच्छा बोला, और जेपी नड्डा जी को कहीं निकलना था तो वो तो निकल गए, लेकिन खाने वाने के लिए उनका परिवार रुक गया। तो मल्लिका नड्डा जी जो आई और वो आई और उन्होंने मुझे माँ की तरह आशीर्वाद दिया और बहुत प्यार से आशीर्वाद दिया। उन्होंने कहा कि बेटा बहुत ही अच्छा बोलते हो, बहुत मज़ा आया सुन करके। उनके लड़के हैं, वो मुझे बाहर लेकर के गए, बाहर ले जाके के उन्होंने मेरे साथ फोटोग्राफ्स लिए और हम नंबर शेयर किया, गए बगैर हमारी बात भी होती है। हालांकि ये सब चीज़ें बहुत पब्लिक डोमेन में कहने की नहीं होती, वरना लोगों को लगता है कि यार बड़े अच्छे कॉन्टैक्ट्स हो रहे हैं। लेकिन वो लोग भी, मैंने कहा ना, मैंने उनसे पूछ लिया, मैंने कहा यार भैया आप बात बताओ, पिताजी तो हैं वो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के अध्यक्ष हैं, तो आप तो सेटल होने वाले हो, अपन भी <laughs> विरोध करते हैं। तो उन्होंने कहा भैया जब तक पापा हैं तब तक हमारा कोई इसमें चांसेस नहीं है, क्योंकि बोले इस पार्टी की विचारधारा ये कि भाई एक पद पर यदि बड़ा व्यक्ति है तो जब तक पापा पद पर रहेंगे तब तक हम सिर्फ कार्यकर्ता के नाते काम करेंगे। तो वो लोग भी बिल्कुल आपके और हमारे जैसे होते हैं, वही वार्तालाप होती है, वही चलते हैं।
नहीं, इसकी वजह से आपको भी कई बार समस्या तो आती होगी। जैसे हम सब लोग की एक विचारधारा तो अलग होती है और वो तो होनी भी चाहिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
जी
लेकिन आपका काम ऐसा है कि आपको तो हर तरह के लोगों का काम करना है।
बिल्कुल बिल्कुल
अब आपकी जो विचारधारा उससे अलग जो सामने लोग हैं उनका काम भी करना है।
जी।
और ऐसा भी होता है कि आज कार्यक्रम एक पार्टी का है, आज आप उनके लिए बोल रहे हैं, कल दूसरी पार्टी के लिए।
कल दूसरी पार्टी का है।
तो इन चीज़ों को कैसे मैनेज करते हैं?
इसमें मुझे दिक्कत नहीं आती राजपाल जी, इसलिए नहीं आती कि देखो मैं राजनीति को जैसे देखता हूं या राजनीतिक पार्टियों को जैसे देखता हूं, राजनीतिक दल जो होता है उसका सरल सा काम होता है कि भाई इस देश को आगे बढ़ाने के लिए हम इस विचार पर काम करेंगे और इस विचार से हमारा दल जो है वो देश को आगे लेकर के जाएगा। अब आपके विचार से जनता सहमत होती है, आपको वोट देती है, लोकतंत्र में आपकी सरकार बनती है। जनता आपके विचार से सहमत नहीं है, जनता को आप कन्विंस नहीं कर पा रहे हैं तो जनता दूसरे को चुन लेती है। इससे ज्यादा राजनीति कुछ नहीं है, सिंपल इतनी सी ही बात है। अब हम क्या कर लेते हैं, हम उस विचार को अपने जीवन से भी लंबा बना देते हैं।
हम्म।
मेरे साथ ये दिक्कत नहीं है, मुझे लगता है कि भाई आज बीजेपी एक बात कहती है, कांग्रेस अपना एक विचार रखती है, चाहे कोई और पॉलिटिकल पार्टी अपना विचार रखती है, वो विचार रखते हैं, और वो जो लोग उसमें काम कर रहे हैं, आप ये समझो कि उनके भी दो जीवन है, एक उनका राजनीतिक विचार का जीवन है, एक उनका निजी जीवन भी है।
और एक बिल्कुल।
मैं आपको, मुझे नहीं लगता कि शायद इस मंच पे नाम लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, मैं नहीं लूंगा। राजस्थान की राजनीति के एक बहुत बड़े व्यक्ति हैं, मतलब जिनको ये मान के चलो स्टेट्समैन में माना जाता है, टॉप लीडरशिप में माना जाता है, एक बड़े और लंबे समय तक उनकी राजनीति जो है वो राजस्थान के शीर्ष पर रही।
टॉप लीडरशिप। हम्म।
मैं एक बार किसी कार्यक्रम के सिलसिले में उन्होंने मुझे बुलाया और मैं उनके बंगले पर गया था। मैं ये बात बहुत अलग बता रहा हूं कि आप समझोगे इस चीज को। मैंने जब वहां जाकर के देखा तो उन्होंने कहा आप तो थोड़ा पूजा पद्धति से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, लो आओ अपने नवरात्रों की पूजा चल रही है तो आपको दिखा के लाता हूँ। तो उनका जो जयपुर में सरकारी आवास है, उस सरकारी के आवास के बिल्कुल भी सामने कहीं पूजा हुआ कुछ नहीं दिखा।
ठीक है।
तो मैंने कहा कहाँ लेके जा रहे हैं? तो अपने सरकारी आवास के मुझे बिल्कुल पीछे लेकर के गए और उसके पीछे एक कमरा बना हुआ, वहां पर आठ दस नौ पंडित बैठे और पूरी मन के साथ में मां दुर्गा की बड़ी शानदार वहां साधना हो रही। तो मेरे से पूछे, मैं समझ तो गया लेकिन मेरे से पूछा बिना रहा नहीं गया। तो मैंने उनसे पूछा कि ये क्या है? तो उन्होंने कहा कि देखो हम जिस विचार से जुड़े हुए हैं वहां पर इन चीजों को हम पब्लिकली नहीं कर सकते।
अच्छा।
लेकिन बोले यार भगवान की पूजा तो करनी ही है, नवरात्रि तो करनी ही है, सबको करने हैं, हम कैसे नहीं करेंगे, माँ दुर्गा की आराधना नहीं करेंगे तो कैसे काम चलेगा।
तो वो माँ दुर्गा की आराधना कर रहे हैं, वो उनका व्यक्तिगत जीवन था, लेकिन पब्लिक डोमेन में उसको नहीं दिखा रहे थे क्योंकि उनका राजनीतिक विचार हो सकता है, इसका समर्थन करें या ना करें। हालांकि वर्तमान में ऐसी चीजें दिक्कत आ नहीं रही है सामने। तो मुझे ये समझ में आता है कि जब भी मैं उनके कार्यक्रम करने जाता हूं, मुझे ये पता है कि इनका एक व्यक्तिगत जीवन भी है, इनका एक राजनीतिक विचार भी है, और वो विचार हमें भी समझ में आता है। तो हमारे वहां क्यों क्लेश हो, किस बात को लेकर के क्यों अपन क्लेश करें आपस में कि भाई आप क्या विचार सोचते हैं क्या नहीं सोचते। देखिए, जब आप उद्घोषणा करते हैं, मंच संचालन पे जाते हैं, आप वहां निजी व्यक्ति नहीं होते हैं, आप उस कार्यक्रम की प्रस्तावना रखने वाले व्यक्ति हैं। जैसे एक वकील अपना क्लाइंट का केस लड़ते समय न्यायालय में अपने निजी विचार नहीं रख करके अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट कर रहा होता है, वैसे ही चाहे वो कांग्रेस की सभा हो, चाहे बीजेपी को हो, या चाहे कोई अन्य चीजें भी हो, या चाहे कोई धार्मिक आयोजन हो, चाहे कोई सामाजिक आयोजन हो, उस समय मैं उस मंच के प्रतिनिधि के नाते वहां होता हूं और मैं उस मंच के माध्यम से आज कौन सा विचार सामने बैठे लोगों तक प्रेषित होना है, मैं उसी भाव में होकर के उस काम को करता हूं।
क्लाइंट।
तो मुझे कभी कोई दिक्कत इसमें आती नहीं।
राजनीतिक जो कार्यक्रम है उनकी एक अलग गरिमा है, एक अलग डेकोरम होता है।
जी जी।
वहाँ से हटकर जब आप कवि सम्मेलन की तरफ आते हैं तो माहौल पूरा शिफ्ट हो जाता है।
जी, हाँ एकदम वहाँ
राजनीति में आपको एकदम गंभीर होकर बातें करनी है, आप सीरियसली होकर बोल सकते हो, ज़्यादा आप ऐसे हंसी मजाक नहीं कर सकते।
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
लेकिन कवि सम्मेलन की जब बात आती है तो सबसे ज़्यादा मुझे लगता है कि मजाक बनाया जाता है जो मंच का संचालन कर रहा होता है।
जी।
जितने भी कवि आते हैं उनके निशाने पर रहता है वो, और जो मंच का संचालन कर रहा है, जिन्हें जिसे पूरे कार्यक्रम को बांधना है, उसके निशाने पर वो सारे रहते हैं।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। जी, कवि रहते हैं, बिल्कुल। ये एक
तो आपका ये एक्सपीरियंस कैसा है? आपको कौन से प्रोग्राम ज़्यादा अच्छे लगते हैं वैसे?
मैं इसमें एक चीज तो आपको ये बताना चाहता हूं कि आपने बिल्कुल ठीक कहा, सामान्यतः ऐसा हो गया कि जो संचालन कर रहा है वो टिप्पणी करता है कवियों पर और कवि टिप्पणी करते हैं संचालक पर।
हाँ। बिल्कुल।
महिलाएं तो और भी उनकी टिप्पणी हो जाती है। मैंने एक गरिमा इस बात मामले में बना के रखी कि मैंने कभी भी मंच पर आए हुए कवियों के ऊपर कोई सिर्फ लोगों को हंसाने के लिए टिप्पणी नहीं करी, और ये आप आशीर्वाद मानिए कि मेरे ऊपर भी कभी किसी ने कोई टिप्पणी नहीं करी। और मुझे ऐसा लगता है कि केवल लोगों को हंसा भर देना कविता नहीं है। कविता तो वो साबुन है जो बिना आपके शरीर के अंदर गए आपकी आत्मा पर जमे हुए कलुष को धोने का काम करे। यदि आकर के बैठा हुआ व्यक्ति कवि सम्मेलन में से एक लाइन घर नहीं लेकर के गया और एक विचार नहीं लेकर के गया तो वो कवि सम्मेलन व्यर्थ है। ऐसे में मैंने ये मर्यादा रखी और इस मर्यादा का मुझे लाभ ये मिला कि कभी ना मेरे पर मुझे लगता है कि मैं टिप्पणी करने की बजाय वो जो कवि आए हैं उनका जो कवित्व है मैं उसको सामने निखार करके रखूं, और मैं उसको जितना निखार करके रखता हूं लोगों को सुनने में भी उतना मजा आता है, उनको बोलने में भी मजा आता है। अभी की मैं लेटेस्ट की घटना बताऊं आपको, सीकर में आपके कवि सम्मेलन था, डॉक्टर Kumar Vishwas उसमें आए हुए थे। आज की हिंदी कविता के शीर्ष पुरुष हैं वो, उनसे बड़ा कोई दूसरा नाम हिंदी कविता में वर्तमान में नहीं है।
बिल्कुल है।
अब ऐसे में उन्होंने जब वो आए, और वो एक वीडियो भी सोशल डोमेन में है कि उन्होंने जब कहा कि मैंने इस बालक को पहली बार सुना और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि इसके एक काम में विधायक जी, एक में चेयरमैन साहब बोल रहे हैं, लेकिन इसने संतुलन बनाए रखा। फिर उन्होंने विरोध किया कि इसे लगता है कि बेटा तेरी गृहस्थी ठीक चल रही है।
अच्छी चल
तो आपने देखा होगा कि वहां पर भी वो एक बहुत ही मर्यादित ढंग से उन्होंने उस बात को रखा। वो चाहते तो उसका मजाक बना सकते थे, बट उन्होंने नहीं बनाया, क्योंकि वो भी समझते हैं कि यदि आप एक मर्यादित ढंग से उसको बात को रखते हैं तो मुझे वो टिक्का टिप्पणी थोड़ी कम पसंद है, और उसके बिना मेरा काम बहुत अच्छे से चल रहा है। मुंबई का कवि सम्मेलन था, वहां पर अंकिता सिंह एक बड़ा नाम है कविता के चेहरे का, विनीत चौहान है, दिनेश बावरा, ये सब मेरे साथ मेरे संयोजन में कार्यक्रम था। तो वो कार्यक्रम मैंने पूरा करा। शेखावाटी के लोग थे उसमें, मूर्धन्य लोग, शेखावाटी के सारे प्रवासी जो बड़े मतलब आर्थिक रूप से संपन्न लोग थे, उनका बड़ा कॉम्पैक्ट सा प्रोग्राम। वो प्रोग्राम इतना शालीन हुआ, इतना शालीन हुआ राजपाल जी कि प्रोग्राम होने के बाद हमने जब डिनर किया तो वहाँ जो शेखावाटी के बड़े बड़े धनाढ्य लोग थे सारे, जिनका किसी का टर्नओवर एक हज़ार करोड़ है, किसी का दो हज़ार करोड़ है, किसी का पाँच सौ करोड़ है, उन लोगों ने आकर के कहा कि हमने कई दिनों बाद में बैठ करके लिटरली कविता सुनी है, उसमें कोई छींटा कसी ऊपर नीचे कुछ नहीं हुआ। तो मुझे लगता है कि केवल और केवल लोगों को हंसा भर देने के लिए हम लोग अमर्यादित सी बातें बोले हैं। मैं इसके समर्थन में होता नहीं हूँ, और ईश्वर की, माँ बागेश्वरी की कृपा है कि अब तक इसकी आवश्यकता भी नहीं पड़ी। लेकिन हाँ, विनोद जो है कविता के मंच पर होता है,
नहीं, आपने इसे कहा कि ईश्वर की कृपा, मैं आपका ये जो बात है कि आपको ऐसे कमेंट ना करें कि जिससे क्या सामने वाले को कुछ खराब लगे जो लोग देख रहे हैं, उसमें मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जो रोल है, आपकी जो अपब्रिंगिंग है, बैकग्राउंड है, आपके जो माता पिता हैं, उनका एक बड़ा रोल रहता है।
उनको खराब लगे, सही बात है
और आपके पिताजी प्रिंसिपल हैं, तो वो आपके ऊपर काफ़ी सख्त रहे होंगे।
जी। मेरे पापा जी, आ, मैं राजपाल जी, ये आपने ऐसा प्रश्न पूछा जो बहुत भावनात्मक रूप से जुड़ा हुआ है। ऐसे प्रश्नों के हम सामान्यतः जीवन में जवाब नहीं देते हैं। यदि कोई बच्चे भी इसको सुन रहे हैं, मैं कई बार सोचता हूँ कि हम बहुत ज्ञान देते हैं कि बच्चों को ऐसे पालना चाहिए, वैसे पालना चाहिए, ऐसे रखना चाहिए, वैसे रखना चाहिए। मेरे को आज तक समझ में नहीं आया कि हमारे मम्मी पापा ने हमें पाला कैसे, क्योंकि मेरे पापा प्रिंसिपल रहे, लेकिन उस, उन्होंने कभी हमें पढ़ाया नहीं, और मेरे पापा ने आज तक कभी हमारे हाथ नहीं लगाया। मेरे को याद नहीं आता। हाँ, मम्मी ने जो है वो कभी कभार बढ़िया धुलाई की हुई है, माएँ करती है और उनकी तो धुलाई मिले, इससे क्या ज़्यादा चाहिएगा, बचपन में, वो भी बचपन में। लेकिन मेरे मम्मी पापा ने, पापा तो इतने सॉफ्ट हैं मेरे कि मतलब मुझे कई बार समझ में आता है कि यार ये इतने सॉफ्ट कोई आदमी कैसे हो सकता है। और मेरे पापा अपने निजी जीवन में उतने ही ईमानदार भी रहे, उतने मर्यादित भी रहे। मेरे पापा की स्थिति है राजपाल जी की, पिछले बीस साल से तो मुझे याद नहीं आता कि उन्होंने अपने निजी जीवन का एक सामान भी खुद खरीदा है क्या, जबकि प्रिंसिपल से रिटायर आदमी है, पैसे का कोई मोह नहीं है, हाथ ही नहीं लगाते उसको।
अच्छा,
उनके तो ये मान के चलो कि जो पहने जाने वाले शरीर के कपड़े भी हैं वो भी मैं ही ला के देता हूँ।
लाके देने का मतलब है सिर्फ भूमिका में लाके देना, बाकी उनको तो हमारी क्या औकात है कि ला करके दें। लेकिन मैंने देखा कि इतने सरल व्यक्ति हैं, उन्होंने कभी हमें कुछ नहीं सिखाया, लेकिन उनका निजी जीवन इतना संतुलित रहा है, इतना मर्यादित रहा है कि उसको देख करके बहुत सारी चीजें आपको उम्र में सीखी। मेरे पापा फर्स्ट ग्रेड के लेक्चरर रहे, मैं पैदा हुआ तभी उसी समय वो फर्स्ट ग्रेड के लेक्चरर थे, तो गजटेड ऑफिसर थे।
अच्छा,
उसके बाद में प्रिंसिपल से रिटायर हुए। वो गांव आते थे तो जब भी शनिवार रविवार को मुश्किल से आना होता था, वो आते ही दादाजी के पैर दबाते थे। कभी किसी को नहीं कहते, तो हमें लगता है यार पापा आए हैं सात आठ दिन से, पैर दबा रहे हैं। बच्चों की क्या होता है, जिद होती है, आप कर रहे हो मैं भी करूंगा ये काम, तो हम भी पैर दबाने लग गए। तो उन्होंने सारे काम लगभग वैसे किए कि उन्होंने कभी हमें ना डांटा ना कुछ कहा। लेकिन हाँ, उनके ही कृपा मानता हूं मैं कि <laughs> कई बार ऐसा लगता है कि यार घर में आदमी को नहीं सुनता कोई, बाहर आपको लोग सुन भी रहे हैं, पैसे भी दे रहे हैं, तो आपके बोलने पर आपको पैसे मिलते हैं। ये मुझे लगता है कि मेरे माँ बाप की, माता पिता की जो आशीर्वाद है, उनकी जो कृपा है, सिर्फ उसका परिणाम है और सारा श्रेय उन्हीं को जाना चाहिए, क्योंकि उन्होंने बिना बोले बहुत कुछ हमें बोल करके समझाया है। तो उनके श्री चरणों में तो प्रणाम है, सदैव है ही है, और उन्हीं का आशीर्वाद है कि चीज़ें ठीक चल रही हैं।
बिल्कुल, ये आपके बहुत सारे एक्सपीरियंस थे जो काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन अलग-अलग जगह कार्यक्रम जब होते हैं तो कई बार क्या एक्सपीरियंस हर बार अच्छे हों ये ज़रूरी भी नहीं है।
जी जी
तो आपको भी कभी ऐसा लगा हो कि यार ये क्या हुआ, मैं कौन सी फील्ड में आ गया, ये क्या काम करने लगा मैं, एक्सपीरियंस कुछ?
जी बिल्कुल नहीं। आ, ऐसे बहुत एक्सपीरियंसेस तो नहीं है, थोड़े बहुत तो होते हैं, लेकिन अभी अभी एक लेटेस्ट एक एक्सपीरियंस मेरा ऐसा रहा, लेकिन उससे मुझे मेरे काम की तकलीफ नहीं हुई। एक कार्यक्रम था और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का कार्यक्रम था।
अच्छा।
बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को मैं एक राष्ट्र ऋषि मानता हूं मेरे निजी जीवन में। बहुत सारे लोग जिन्होंने उनको पढ़ा नहीं है ना राजपाल जी, बस दिक्कत ये है कि बाबा साहब को पढ़ा नहीं गया और उनको मिस इंटरप्रेट किया गया। लेकिन मुझे सौभाग्य कि मैंने उनको अच्छे से पढ़ा है, मैंने उनकी राष्ट्र को लेकर विजनरी जो बोलते हैं ना, मैं स्टेट्समैन, वो मैंने स्वरूप उनका देखा है। तो मैं मन संचालन कर रहा था, एक व्यक्ति आया गले में अपना दुपट्टा उपट्टा डाल करके मेरे से आके कहता कि यहाँ से नारे लगवाओ। तो, तो मैंने कहा जी कौन से नारे?
अच्छा,
अब वो व्यक्ति पास आया और इतनी शराब पी रखी उसने कि भयंकर वो बदबू मार रहा। तो मैंने एक बार तो उसको भेज दिया वापस। फिर दूसरी बार आकर मैं कहता है तेरे को किसने दे दिया मन संचालन?
ओहो,
अभी मेरे लिए बहुत शॉकिंग था, क्योंकि मुझे जो मन संचालन दिया वो बहुत बड़े व्यक्ति थे और वो आदमी आया। तो फिर मैंने उसको वहां से थोड़ा सा कोई और बोल रहा था तो साइड में लेके गया। लिटरली मैंने पहली बार बता रहा हूं कि मैं उसकी कॉलर पकड़ करके लेके गया, पर्दे के हल्का सा पीछे जाके मैंने कहा देख तेरे को शर्म नहीं आई, तू आज बाबा साहब की बात कर रहा है, दिन के ग्यारह बज रहे हैं, बारह बज रहे हैं और तू शराब पी करके आया हुआ है, गले में बाबा साहब का पट्टा डाल रखा है, साले जाके पढ़ तो सही उनको। वो आदमी ऐसा था कि जिसने आह्वान किया था महिलाओं से कि अपने बच्चों को बोलो कि वो मांस से दूर रहें, शराब से दूर रहें, तब वो तारे बन करके चमक पाएंगे। और मैंने कहा मेरे को किसने बताया, ये ज्ञान देने की आवश्यकता नहीं, दो मारूंगा थप्पड़। और मैंने कहा हमारे कहावत चलती है कि भांग मांगे भूंगड़ा, गांजो मांगे घी, दारू मांगे खूसड़ा, तेरे जचे जती पी। ये जो पी के आया है ना वो सारा उतर जाएगा यहाँ पर, इसका आनंद नहीं ले पाएगा।
फिर वो आदमी गया और फिर दोबारा मुझे लौट करके नहीं आया। ऐसे ही बहुत बार ऐसा होता है कि राजपाल जी कई लोग जैसे कार्यक्रम करवाते हैं, अब वो बेचारे अपना कार्यक्रम करवाते हैं, अपनी उनकी थीम लेकर के चलते हैं, जो भी उद्देश्य होता है। कई लोग बीच में आते हैं उस कार्यक्रम को हाईजैक करना चाहते हैं। अभी अभी मेरे लेटेस्ट ऐसे एक दो एक्सपीरियंस रहे तो आ, मेरे को समझ में आ गया, समझ में आ ही जाता है कि आदमी आकर के इसको हाईजैक करना चाहता तो आकर के मेरे को कुछ ऐसे बोलो, आप ये बोलो वो बोलो, तो मैं उनसे सुनता हूँ हाँ जी हाँ जी बिल्कुल ऐसा, लेकिन कार्यक्रम को मैं हाईजैक करने की इजाज़त बिल्कुल नहीं देता, क्योंकि जो कार्यक्रम करवा रहा है उसकी थीम जाए, उसके तरीके से जाए। तो ऐसे बहुत सारे एक्सपीरियंस होते हैं जो नेगेटिव भी हैं थोड़े से, लेकिन ठीक है, मतलब वो इतने ज़्यादा नहीं कि उनको इतना कोई ज़्यादा दिमाग लगाया जाए।
चलो नेगेटिव है, लेकिन कभी आपको कोई ऐसा कॉम्प्लीमेंट मिला हो जो आपको के दिमाग में हमेशा रहा हो कि यार इसके लिए तो मैं ये काम कर रहा था, कोई ऐसी प्रशंसा आपको अलग से मिली हो जो आपने अपने अंदर छिपा कर रखी हो कि यार।
हम्म। देखो, मैं ये आपको दोनों नाम के साथ बताता हूँ। एक भरतपुर के बहुत बड़े कानूनविद हैं और भारत गौरव अवार्ड देने वाली कमेटी में भी हैं और बहुत बड़े व्यक्ति हैं, एच सी गणेशिया जी। गणेशिया जी ने एक कार्यक्रम में मेरे को सुना और सुनकर के वो वीडियो भी मैंने डाला नहीं है अभी, उन्होंने उस कार्यक्रम के मंच पर आकर के बोला कि ये बच्चा जैसे बोल रहा है, उनके पास बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है, उन्होंने कहा कि ये बच्चा जैसे बोल रहा है, मुझे ऐसा लगता है कि एक दिन Kumar Vishwas के साथ इसका कार्यक्रम होगा और मन से Kumar Vishwas इसकी प्रशंसा करेगा। उस दिन मुझे लगेगा कि इसकी यात्रा अब ट्रैक पर है और मैं कोशिश करूंगा या मैं शुभकामनाएं देता हूं, ईश्वर से प्रार्थना भी करूंगा कि भाई इस बच्चे को बुलाए और लोग ये कहें कि यदि दस लाख रुपए देकर के भी इसको बुलाना है और एक घंटे में बुलाना है तो बोले दस लाख रुपए दे देने चाहिए, ये मेरा तेरे को आशीर्वाद है।
अच्छा।
वो वीडियो मेरे पास पड़ा है, मैंने सोशल मीडिया पे डाला नहीं है ऐसा। अब उनकी जो बात थी, अभी जैसे Kumar Vishwas आए और आकर के उन्होंने जो मन से बोला, वो ऐसा सा लगा कि उनका आशीर्वाद जो है कहीं ना कहीं फलीभूत हो रहा है। ऐसे एक मेरे मित्र और हैं बहुत पुराने समय से, आपके जयपुर में मतलब जो है वो निवास करते हैं, उन्होंने मुझे कहा था कि बहुत पहले, बहुत पहले कि बस मैं आपको आशीर्वाद दे रहा हूँ कि एक दिन ऐसा आएगा कि आप बड़े मंचों पर होंगे, और उस समय मैं लिटरली कुछ भी नहीं करता था मैं। तो कई बार ऐसे आशीर्वाद होते हैं, वो फलित होते हैं, उन सब के प्रति कृतज्ञता है कि उनके आशीर्वाद से चीज़ें शायद हो रही हैं, ठीक हो रही हैं।
मैं अगर आप अनुमति दें तो मैं आपके निजी जीवन से कुछ बातें पूछ लूं?
हाँ पूछ सकते हैं, क्या दिक्कत है इसमें, पूछिए।
नहीं, आपका निजी जीवन है तो आपकी परमिशन थोड़ी।
नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं, पूछिए आप जो जो पूछना है।
हाँ।
आपकी बातचीत है तो मुझे लगता है बातचीत में तो बातचीत होनी चाहिए।
हाँ, नहीं, अक्सर ये हम लोग मजाक करते हैं कि महिलाएं हैं वो अपने पति को बोलने नहीं देती हैं, और आपका तो काम ही बोलना है, तो क्या आप घर पर अच्छे से बोल पाते हैं या फिर घर पर आपका ट्रैक चेंज हो जाता है?
जी जी जी। नहीं, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि मेरी जो पत्नी है, धर्मपत्नी है, वो बहुत विदुषी महिला हैं और बहुत विदुषी मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि सिर्फ पढ़ने के दृष्टिकोण से, डिग्रियों के हिसाब से, वो तो उनके पास इतनी है कि शायद 100-200 किलोमीटर के एरिया में भी इतनी डिग्री या इतनी पढ़ी लिखी महिला आपको नहीं मिलेगी। उससे अलग बात यह कि वो बहुत विदुषी हैं, बहुत बौद्धिक हैं, बहुत बहुत गहराई वाली महिला हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं जो बोलने की जो कला आई है, या मैं बोलने के लिए कोशिश करता हूँ, मुझे नहीं पता ये कला तो है कि नहीं है, बट हाँ, लेकिन ये इसमें एक बहुत बड़ा प्रभाव जो है वो उनका भी है, क्योंकि वो बहुत अच्छा बोलती हैं, बहुत अच्छा बोलती हैं और बहुत गांधीर्य के साथ बोलती हैं।
नहीं, बिल्कुल कला है ये। अच्छा।
बड़े मंच मंचों पर वो कम आती हैं। पहले जब वो अपने बचपन रहा होगा तो उसमें उन्होंने खूब सारा खूब सारे मंचों पर बोला भी है और वो एक बेहद गंभीर महिला हैं। तो ऐसे में बोलने वाली दिक्कत तो नहीं आती है, मैं आराम से उनसे बोलता हूँ। और चूंकि आपने कहा निजी ज़िंदगी है, तो मैं इसलिए भी बोल पाता हूँ कि उम्र में सामान्यतः हमारे यहाँ होता है कि पुरुष जो है वो बड़ा होता है, स्त्री उससे छोटी होती है। हमारे आपके मम्मी पापा की उम्र में भी पाँच सात साल का गैप होता होगा, लेकिन ये मेरा सौभाग्य है कि मेरी पत्नी मेरे से दो साल बड़ी है, लगभग बाईस महीने बड़ी है मेरे से।
हाँ हाँ,
तो वो बड़ी है तो मैं ऐसा भी कह देता हूँ कि भाई हम तो छोटे हैं, छोटे को ज़्यादा अधिकार मिलता है अपने परिवार में। <laughs>
आप थोड़ा सा उसका लिबर्टी,
तो मैं उसकी लिबर्टी ले लेता हूँ और मुझे घर में आराम से कोई दिक्कत नहीं आती है।
तो आपको मिले कैसे वो?
आ, उनका मेरे से मिलना जो है वो भी एक अलग बात है, चूँकि पब्लिक डोमेन में ये बातें हैं। ज़्यादातर लोगों को जो हमें जानने वाले लोग हैं उनको ये लगता है कि हमारी लव मैरिज है, क्योंकि <clears throat> मैं और वो, उनका और परिवार और मेरा परिवार, मेरे मम्मी पापा और उनके मम्मी पापा, ये बहुत पुराने समय से परिचित हैं। पुराने का मतलब बहुत पुराने, हमारे पैदा होने से पहले से परिचित हैं और बहुत अच्छे मित्र भी हैं। और हम लोग जो थे वो पारिवारिक रूप से एक दूसरे को जानते भी थे। लेकिन लोगों को ये लगता है कि भाई हम दोनों की जो है वो लव मैरिज है, क्योंकि परिवार में आना जाना, मेरा उनके परिवार में आना जाना था, उनका मेरे परिवार में आना जाना था। लेकिन मैं आज आपको एकदम पब्लिक डोमेन में पहली बार कह रहा हूँ कि हमारी लव मैरिज नहीं है, हमारी अरेंज मैरिज है। क्योंकि वो मेरे से बड़ी थी, तो कभी देखो किसी से मिलना और इस दृष्टिकोण से मिलना कि इसे अपना जीवन साथी बनाना है, ये दोनों अलग बातें होती हैं, दोनों बातें अलग होती हैं।
बिल्कुल।
मेरी और उनकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी थी, क्योंकि जब हमारी शादी नहीं हुई थी तब उससे पहले जब से हम मिले तब से हमारी बहस बहुत होती थी। वो किसी एक विचार के विपक्ष में हुआ करती थी, मैं उस विचार के पक्ष में हुआ करता था, तो हमारी बहुत बहस होती थी और मुझे अच्छा लगता था कि कोई व्यक्ति तार्किक बात आपसे कर रहा है। तो हमारी बॉन्डिंग तो बहुत बढ़िया थी, लेकिन हमने एक दूसरे के लिए ये कभी नहीं सोचा था कि हम दूसरे के मतलब जीवन साथी बन सकते हैं क्या। ये मम्मी पापा दोनों ने आपस में तय करा। और मजे की बात देखिए, जो भी लोग मुझे जानने वाले हैं उसमें से बहुत नज़दीकी लोग उनको तो पता है, बाकी लगभग लगभग लोगों को ये लगता है कि हमारी लव मैरिज ही है, हमारी अरेंज मैरिज है, क्योंकि दोनों के ही माता पिता ने तय करा और माता पिता ने हमसे पूछना भी कोई ज़रूरी नहीं समझा। ये उनका हक था, अधिकार था। मैं आज भी मानता हूँ इतना अधिकार माता पिता को होना चाहिए।
भले आज के बच्चे कहें ना कहें, माने नहीं माने, लेकिन मुझे लगता है कि उनका अधिकार बनता है। आ, तो ऐसे में हमारी जो मुलाकात थी वो पहले से थी, लेकिन बाद में हमें अचानक से पता चला कि हमारी जो है वो <laughs> हम जीवन साथी भी बनने वाले हैं। तो ऐसा करके हम लोग मिले और उसके बाद में चल रहा सब अच्छे से।
आप अलग-अलग विषयों पर काफ़ी विचार रखते हैं और चूँकि हमारा जो चैनल है वो भी है रमता राही, तो मैं उससे जुड़ा हुआ एक सवाल मैं पूछना चाहता हूँ और ये मेरा विचार है कि मैं आगे की भी जो बातचीत है ये अलग-अलग लोगों से इस विषय पर मैं थोड़े से जो हमारी लाइफ है उस पर विचार थोड़े से मैं जानूं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म जी जी।
आपके लिए लाइफ का मतलब क्या है?
मेरे लिए लाइफ का ये मतलब है राज, राजपाल जी की ईश्वर ने कभी मान लो उसके मन में आ गई कि मुझे छुट्टी पे जाना है, आपके मेरी भी आती है ना, हम भी थक जाते हैं काम करते करते, उसके भी कभी मन में आ गई छुट्टी पे जाना है मेरे को, किसको सौंप के जाएगा वो इस धरती को, इस दुनिया को जो कायनात बनाई है उसको किस किसके हाथों में सौंप के जाएगा? आपको लगता है वो किसी कुत्ते को, बिल्ली को, शेर को, बकरी को दे जाएगा? नहीं, वो केवल इंसान को दे करके जा सकता है एकमात्र। इसका मतलब मुझे लगता है कि ईश्वर ने हमें बहुत ही समृद्धशाली बना करके बनाया है, बौद्धिक दृष्टिकोण से, विवेक के दृष्टिकोण से, जीवन के दृष्टिकोण से, हमारी क्षमताओं के दृष्टिकोण से। अर्थ किसी के पास कम ज्यादा है कोई खास बात नहीं है, ये कोई इतना बड़ा मुद्दा नहीं होता कि अर्थ को लेकर के कोई आदमी ये सोच बैठे कि मेरे में क्या क्षमताएं कि नहीं क्षमताएं। तो हमें इतना बनाया, तो मेरे को ये लगता है कि जो ईश्वर ने आप पर विश्वास करके भेजा है उसको समग्रता के साथ में जीना ये जीवन है। जीवन को कुछ पैरामीटर्स में सिर्फ बांध भर लेना, और ये हम कब बांध लेते हैं? जब आप ये जजमेंट करने बैठ जाते हैं कि ये सही और ये गलत। आप इस सही गलत के माजरे से बाहर निकल जाओ यार, क्योंकि सही गलत हमारा दृष्टिकोण हो ही नहीं सकता। मैं एक व्यक्ति से मिला, पंडित आदमी कलकत्ता के, वो बच्चा मच्छी खा रहा, तो मुझे लगा कि यार ये बच्चा शर्म नहीं आ रही इसको कि पंडित आदमी ने मछली खा रहा है। फिर मुझे पता चला कि उनके परिवार में कोलकाता में, वेस्ट बंगाल में, घर के पीछे एक छोटा सा तालाब बनाते हैं, पोंड, और जैसे हम अपने गाजर मूली धनिया ये बोते हैं, वहां मछलियां बोते हैं, और कल्चर ही वो ये तो आराम से मछली निकालते हैं खाते हैं।
अच्छा, हाँ, उनके लिए कल्चर ही वही है।
अब मैं उस बच्चे को जज करने बैठ जाऊं कि यार इसने इसने जो है वो मछली क्यों खा रहा है, अरे भाई इसको बेचारे को पता ही नहीं कि ये खानी चाहिए कि नहीं खानी चाहिए, बचपन से वही देखता है, उनकी कल्चर वही रही है। तो आप उस दृष्टिकोण से कि वो मछली खा रहा है, आप उससे दूर हट जाओगे, जीवन के बहुत सारे लोगों से आप कटते जाओगे। एक और उदाहरण देता हूँ, मेरे एक मित्र है कोटा का, वो डेली शराब पीता था, हम एक रूम में रहते थे, मैंने रूम में नवरात्रि की तो मैंने उसको कहा देख अब तू नवरात्रों में जो है वो शराब नहीं पिएगा। तो चार दिन तो वो रूम में आता था, पांचवें दिन से उसने आना बंद कर दिया। फिर वो दशहरे की नवरात्रि को पूरे होने के बाद में आया, तो मैंने उससे कहा तू था कहाँ इतने दिन? बोले यार चार दिन तो होल्ड हो गया मेरे से, पांचवें दिन हिम्मत जवाब दे गई, सबर का वहां टूट गया, तो मेरे से रहा नहीं गया, मैं गया मैंने जम के पिए।
सबर का बांध टूट गया।
और अभी दिक्कत ये है कि चूंकि मैं जानता था भाई तेरे नवरात्रि चल रहे हैं, तो कमरे में को बोले मैं पवित्र नहीं करूंगा, तो मैं बाहर रहा, होटल में रह गया आराम से, जब पूरा हो गया तो तेरे साथ रहने आ गया। अब मैं उस व्यक्ति को गलत कैसे मान लूं? मतलब मेरे दृष्टिकोण से मैं नहीं पीता, ये मेरा निजी रूप से मुझे नहीं अच्छी लगती, मैं नहीं पीता, मेरे ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन मैं नहीं पीता, मुझे अच्छा नहीं लगता।
लेकिन अब वो मैंने उससे पूछा कि ये चक्कर क्या, तो उसने बताया कि कोटा का उनका परिवार जो था वो बड़ा समृद्ध परिवार था।
हम्म, हम्म।
उसके दादाजी उस समय मतलब वो अग्रवाल हैं, लेकिन अग्रवाल होते हुए भी वो साहूकार थे, तो लोगों को पैसा देना आना जाना, तो बोले हमारे बाहर एकदम हुक्का उक्का लगा रहता था, घर में बहुत सुंदर सा बार बना रखा है। तो जैसे बोले आप लोग चाय कॉफी सर्व करते हो, हम बचपन पैदा हुए तो दादाजी कहते थे कि चार पैग लेकर के आ, पांच पैग लेकर के आ, तो बोले हम पैग बना बना के लाते थे और कई बार चाक चाक करके लाते थे, तो बचपन से पी रहे हैं। अब उनकी ये आ गई कि उनके ब्लड में आ गई वो चीज़। अब मैं उस व्यक्ति को सिर्फ इस आधार पर गलत मान लूं कि वो पीता है तो वो ठीक नहीं था। ऐसे यदि आपने अपने अपने पैरामीटर्स बना लिए, बांध बना लिए, एनिकट्स बना लिए, तो फिर बहुत सारी नदियां आकर के एक समंदर नहीं बन पाएगा। जीवन समंदर है, समग्रता है। इस जीवन को आपको समग्रता से जीना चाहिए और बहुत आयाम है राजपाल जी। मैं आपके माध्यम से मैं आपको भी कहूंगा, आप बाहर निकलिए, इस हिंदुस्तान को घूमिए, उसको देखिए, इसके इतने आयाम है। एक बार मैं ऐसे यात्रा के संदर्भ में कोलकाता चला गया, कोलकाता में भारी बारिश हो रखी और इतना तक घुटनों तक का पानी, और मैं एक कच्ची बस्ती में से चला गया, तो मैंने वहां देखा कि कुछ बच्चे, लाइट सी दिखी, तो कुछ बच्चे कैरम खेल रहे हैं वहां पर।
अच्छा।
कैरम खेलते हैं, ऊपर तिरपाल केवल एक, उस तिरपाल के नीचे एक बल्ब लगा रखा, बारिश हो रही है, तिरपाल के साइड से पानी जा रहा है, उनके पीछे गीले हो रखे हैं, पैर इतने पानी में है, वो पानी में खड़े हैं, मस्ती से वो कैरम खेल रहे हैं। मैं वहां गया, मैंने अपना मोबाइल अंदर से उस, उस तिरपाल के अंदर जाकर अपना मोबाइल निकाला, फोटोज लिए। भाई साहब उनको कोई मतलब नहीं। कैन यू बिलीव इट कि आ एक आदमी अननोन पर्सन आकर के आपका फोटोग्राफी कर रहा है, फोटो ले रहा है, बाहर बारिश बरस रही है, घुटनों तक पानी आया हुआ है, और आप अपने कैरम में मस्त हो। ये जो बड़े बड़े क्लब हाउसेस बने हुए हैं ना, ये क्लब वो क्लब, उनमें जाकर के खेलने वाले लोग वहां जाकर के सिर्फ खेलने भर का नाटक करते हैं। उनका जो मैंने रम, उनका उस चीज में जो रमणीयता देखी, जैसे रमता राया बोलते हो ना, वो जैसे रमे हुए थे अपने उस काम में, मुझे लगता है जीवन वो है जिस काम को करो उसमें इतना रम के करो, उसके बाद न फिर आपके चारों तरफ पैसा कम है, एक ज्यादा एक लोग क्या कह रहे हैं क्या सुन रहे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
हाँ।
जीवन को यदि इस समग्रता से जीवोगे आप, आपके जीने का अपना दृष्टिकोण हो सकता है, लेकिन ये समग्रता से जीवो तो मजा आएगा।
नहीं, दृष्टिकोण में मैंने देखा है कि लोगों का दृष्टिकोण ये होता है कि अगर आपके पास में इतना बैंक बैलेंस है, इतना बड़ा आपके पास में घर है, ये है वो है, इसका मतलब आप खुश हैं। आपके हिसाब से खुश रहने का क्या तरीका है?
हमारे एक बहुत अच्छे शायर हुए उर्मिलेश जी, उनका एक शेर आपको सुनाता हूं। उन्होंने कहा कि दिल बहुत कोमल है, इस पर बोझ न भारी रखिए। दिल बहुत कोमल है, इस पर बोझ न भारी रखिए, जिंदगी एक जंग है और जंग को जारी रखिए।
बहुत कोमल है।
हमने जिंदगी कितनी जी इसकी ना गणना कीजिए, जिंदगी कैसी जी इसकी शुमारी कीजिए। सवाल यह है कि आपके पास कितना पैसा है और नहीं है, इससे जिंदगी यदि जीते तो तीन दिन पहले ही एक पब्लिक डोमेन में एक लेटर आ रहा है जिसमें एक लड़के की 45 लाख रुपए सैलरी है बेंगलुरु का, और वो कहता है अकेला हूं क्या करूं, सदमे में है।
हम्म,
जिन लोगों के पास हजारों करोड़ रुपए का बैंक बैलेंस है वो आत्महत्याएं करते हैं। और ऐसे एक नहीं, मैं मेरे निजी जीवन में देखे हुए आपको दस उदाहरण बता दूंगा।
हम्म, हम्म,
जीवन को और उसके आनंद को जीने का पैसे से यदि कोई व्यक्ति समझता है, हाँ आर्थिक रूप से सरलताएं जीवन में आ जाए वहां तक का संबंध तो है, गर्मी लग रही एसी लगा ली तो गर्मी कम हो गई, उसमें बुराई नहीं, वहां तक का संबंध है और वहां तक का पैसा आपके पास है तो अच्छा कंफर्टेबल है।
हम्म, हाँ, उसमें कोई बुराई नहीं।
लेकिन लोन लेकर के एसी लगाना, यदि आपके पास उस लोन को चुकाने की क्षमता नहीं है तो ये मूर्खता है, प्योर मूर्खता है।
लेकिन लोन लेकर एसी लगाना।
मुझे डर लगता है, मुझे कर्जे से बहुत डर लगता है। एक बैंक का है छोटा मोटा लोन है मेरे ऊपर, कर्जा है एक, लेकिन मेरे अच्छा मैं उसको तुरंत हटा भी देता, लेकिन बैंक वाले कह रहे हैं कि पहले डिस्क्लोज कराओगे, बंद कराओगे तो पैनल चार्जेस लगेंगे। अब वो पैनल चार्जेस और लगभग वो जो लगने वाला ब्याज वो सामान से है, तो मैंने कहा चलने दो, लेकिन मुझे डर लगता है।
अच्छा। वो सामान सा है।
कर्ज लेकर के एसी लगाना कोई आवश्यकता नहीं है। आपके पास पैसा है उससे आप एसी लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन सुखी होने का और आपकी आने वाली नींद का इस एसी से और उस पंखे से संबंध बिल्कुल नहीं है राजपाल जी, बिल्कुल भी नहीं है। मैं पहाड़ों में बहुत रहा हूँ, मतलब मेरा जितना मैं नीचे रहा हूँ उससे ज़्यादा मैं पहाड़ों में रहा हूँ। मुझे पहाड़ बहुत पसंद है और मुझे कई बार लगता है कि मैं किसी दिन पहाड़ में जाऊंगा और वापस नहीं आऊँगा, वो पहाड़ मुझे वहीं रख लेंगे। इतना प्रेम है मुझे पहाड़ों से। पहाड़ों में रहने वाले लोगों को मैंने देखा है, इतना मुश्किल जीवन है कि आपका बच्चा बीमार हो गया, उसको नीचे लाने के लिए तार में डाल करके एक एक पालकी सी होती है, वहां से छोड़ना पड़ता है। नीचे एक दूसरे व्यक्ति खड़ा होता है, वो पालकी से वो बच्चा तार में से लटक करके आता है, भयंकर गहरीली खाई में से, वहां बच्चे को देखते हैं, फिर उसको वापस जब भेजते हैं तो भी वहां से तार के माध्यम से भेजते हैं। इतना मुश्किल जीवन है, लेकिन वो मस्त है। आप अपना पड़ोसी देश है भूटान, कितना छोटा सा देश है, पहाड़ी देश है, लेकिन दुनिया में सबसे ज्यादा हैप्पीनेस इंडेक्स भूटान का है। है क्या उसके पास पैसा?
हम्म।
आपके पास भारत के पास जितनी समृद्धि है, भूटान के पास है क्या?
नहीं।
हैप्पीनेस का संबंध, जीवन के आनंद का संबंध आपके संसाधनों से नहीं है, वो आपकी मनस्थिति से है। जैसी मनस्थिति में रहोगे, मैंने बहुत सारे लोगों को सब कुछ होते हुए भी रोते हुए देखा है, और वरना चटनी रोटी मिल गई, राबड़ी मिल गई, खा करके सो मस्ती से राजी है उसमें जिसमें तेरी रजा है, यूं भी वाह है, यूं भी वाह है। जो आदमी ये मान करके चलता है, जीवन उसका सरल होता है।
नहीं, बिल्कुल ठीक बात कही आपने कि हमने एक आईएएस को भी सुसाइड करते हुए देखा है।
हाँ,
सुशांत सिंह राजपूत, उसके पास में क्या नहीं था, पैसा वैसा सब कुछ था, लेकिन उसके बावजूद हमने वो घटना देखी है।
क्या नहीं था, सब कुछ था, देखा है।
तो इस तरह की बातें मैं दर्शकों के सामने ये इसलिए शेयर करना चाह
लेकिन मैं एक चीज इसमें ऐड करना चाहूंगा कि जो जितनी आत्महत्याएं होती हैं उनमें आत्महत्या करने वाले को ही हम लोग सामान्यतः समाज का दृष्टिकोण होता है उसको गलत मान लेते हैं।
हम्म, हम्म।
मेरा यह मानना है कि इस दृष्टिकोण को बदला जाना चाहिए। बहुत बार आत्महत्याएं हत्याओं के रूप में भी होती हैं। राजपाल जी, हम बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो जीवन में इतने घिर जाते हैं, इतने घुट जाते हैं कि उनको रोने के लिए कंधा नहीं मिलता। उनको लगता है कि वो आकर के अपनी बात आपको बताएंगे तो आप उसको जज करने लगोगे, आप उसका निर्णय अपने दृष्टिकोण से करने लगोगे। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो आपके कंधे पर आकर के रोना चाहते हैं। मैं इस वीडियो में नाम नहीं बताऊंगा, लेकिन ऐसे सैकड़ों लोग हैं, सैकड़ों, मैंने सैकड़ों बोला है मतलब सौ से ज्यादा मानो आप, जो बहुत बार आकर के अपने निजी जीवन की इतनी बातें मेरे से कहते हैं और करते हैं जिनको आप पब्लिक डोमेन में ला दें तो भूचाल आ जाए, लेकिन उनको कोई कहने के लिए कंधा तो चाहिए यार।
हम्म, हम्म।
ऐसा आपके पास भी ऐसे लोग बहुत सारे होते होंगे जो सुन रहे हैं, उनके भी बहुत सारे लोग ऐसे होते होंगे, उनको कंधा मिल जाएगा वो आत्महत्या नहीं करेंगे। सारी आत्महत्याएं आत्महत्याएं नहीं होती, उनमें से कुछ हत्याएं भी होती हैं। ये सामाजिक हमारी व्यवस्था है जो उन लोगों को बोलने के लिए वो माहौल नहीं देती, वो दृष्टिकोण। एक बात बताइए, सफल होना ये आपका अधिकार है, तो क्या असफल होना आपका अधिकार नहीं होना चाहिए? लेकिन आपको असफल होने के अधिकार है क्या?
हम एजुकेशन फील्ड में काम करने वाले लोगों को बताइए आप कितना प्रेशर में बच्चा रहता है। तो आप और जीवन की सफलता का सारा संबंध एकेडमिक एक्सीलेंस से थोड़ी होता है। रिसर्च बताते हैं
और सफल सफलता का पैमाना भी सबका अलग अलग हो सकता है।
अलग अलग हो सकता है। भाई सब आप मुझे एक बात बताइए, आपके पास बहुत अच्छा परिवार है, बहुत अच्छे माता पिता है, बहुत अच्छी पत्नी है, बच्चे हैं, मस्त आपकी खेती बाड़ी है, बढ़िया कमाते हैं, शुद्ध खाते हैं, शुद्ध सोते हैं, आप सफल नहीं है?
हाँ। बिल्कुल सफल है।
आपको मैं कई बार सोचता हूं, धन के दृष्टिकोण की बात ना करूं, लेकिन मैं आपको बताऊं राजपाल जी, कई बार प्रोग्राम करके उतरने के बाद, मैंने वो फोटो भी पब्लिक डोमेन में नहीं डाला है, एक मैं बड़े शैक्षणिक संस्थान में प्रोग्राम करके आया और मैं प्रोग्राम करके नीचे उतरा तो एक बच्चा दौड़ करके आया कि मुझे आपका ऑटोग्राफ चाहिए। अब मुझे खुद को लगता है कि यार मैं इतना बड़ा आदमी नहीं हूँ जिसका ऑटोग्राफ चाहिए, लेकिन फिर भी वो मांग रहा था तो मैंने कहा बच्चा पेन था कि मैं इसको कैसे लिखूं, कैसे भाई नीचे लगाने के लिए कुछ होता है, उसने तुरंत अपनी पीठ कर दी ऐसे कि मेरी पीठ पे रखा, तो उसकी पीठ के ऊपर मैंने उसको लिख करके दिया। आप बताओ यार, इतना स्नेह आपको मिल रहा है, फिर भी आप ऊपर वाले से ये शिकायत कर रहे हो मेरे पास ये नहीं, अरे चंद सिक्के नहीं होंगे यार, कम नहीं होंगे तो तेरे को स्नेह कितना मिल रहा है, कितने लोग प्यार करते हैं आपको, कितने लोग मन से। तो मुझे लगता है सफलता के पैमाने आपको अपने तय करने चाहिए और वो मिले तो फिर मस्त रहना चाहिए।
बिल्कुल, ये आपके जीवन का एक पहलू हमने आज देखा है।
जी।
अभी आप एक कवि भी हैं और मैं जानता हूँ कि कितनी अच्छी कविताएं आप करते हैं।
जी। जी।
मैं चाहता हूँ कि अपन इसको थोड़ा सा अलग रखें ताकि दूसरे दिन जब बात हो, आपकी कविताओं की बात हो, तो उन कविताओं को भी आराम से सुन सकें, उनका आनंद ले सकें।
जी, बिल्कुल बिल्कुल।
और आपने जो दर्शकों के साथ में कुछ चीज़ें शेयर की है लाइफ से जुड़ी, हमारा मेरा ये खुद का टारगेट है कि हम बाकी चीज़ों के साथ में इन चीज़ों के ऊपर भी बातचीत करें, ताकि लोग जब सुने तो वो जो लाइफ को समझे कि क्या लाइफ है, किस प्रकार से आनंद में जिया जाए, उसमें भी लोगों का थोड़ा बदलाव रहे।
जी।
बाकी आप बताएं आज के इंटरव्यू का आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा?
आम, मुझे बहुत अच्छा इंटरव्यू लगा। ये इंटरव्यू क्या थी, बातचीत थी अपनी सामान्य बातचीत थी, और पहली बार कुछ ऐसे प्रश्न पूछे गए जो बहुत निजी थे और मैंने पहली बार साफगोई से उनका जवाब भी दिया।
बातचीत ही
आ, मैं इसलिए भी आ, मुझे अच्छा लगा इंटरव्यू कि आप थोड़े से पब्लिक डोमेन में होते हैं, थोड़े से सामाजिक जीवन में होते हैं, तो आपको लेकर के बहुत सारे लोगों के मध्य चर्चाएं होती हैं और बहुत बार मेरे पास लौट करके बहुत सारे मेरे अपने ही लोगों की चर्चाएं मेरे पास लौट करके आती हैं, जिसमें पता चलता है कि वो आपके बारे में कोई तथ्य कह रहे हैं जिस तथ्य का सत्य से कोई संबंध नहीं है, जिसका उसे दूर दूर तक का रिलेशन नहीं है, लेकिन फिर भी मैं उसको सुन करके आनंद लेता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि भाई दुनिया का सबसे सबसे सशक्त और सबसे प्रमाणित तरीका यदि स्ट्रेस को दूर करने का, तो वो है आपस में चर्चा करना।
बिल्कुल,
और चर्चा मत छोड़ो सर, उसको आप बोलो चुगली करना।
चुगली करना,
मतलब चुगली करना जो है वो स्ट्रेस रिलीजर है।
स्ट्रेस रिलीजर।
तो यदि मान लीजिए आपकी के आपको लेकर या आपके विषयों को लेकर कुछ लोग आपस में ऐसी चर्चा कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि मैं उनको करेक्ट करने जाऊं उसकी कोई जरूरत नहीं है।
नहीं, अच्छी बात है ना, वो हमारी बैक बिचिंग करके अगर उनका स्ट्रेस रिलीज हो रहा है तो हमारी वजह से कोई खुश हो रहा है।
रिलीज हो रहा है तो बहुत बहुत अच्छी बात है। हाँ, वो बातें मेरे तक लौट करके आती हैं, कई बहुत अपने लोगों की भी आती हैं कि यार ये तो अपने साथ इतना समय से रह रहा है, इसको तो पता है वास्तविकता क्या है, फिर भी ये पब्लिक डोमेन में ये बात रख रहा है। ठीक है, मजा आता है कि ठीक है यार कोई रख रहा है तो अच्छी बात है, तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें, कोई शिकायत नहीं है। और मुझे ऐसा लगता है कि हमारा अस्तित्व क्या है राजपाल जी, कोई कोई बहुत बड़ा अस्तित्व नहीं है। अगली कभी बैठेंगे तो चर्चा करेंगे कि इतनी बड़ी सृष्टि में हमारी एग्जिस्टेंस मिट्टी के एक कण जितनी भी नहीं है। अब ऐसे में मान लो हम इतने सीरियस होकर के चीज़ों को लेने लग जाए, इसके गर्दन पकड़ लें, तूने क्या कहा उसने, जिसको तो कहना कहने दो यार, आपके पास एक जीवन मिला है। और ऐसा कहते हैं कि ज़िंदगी तो बेवफा है, एक दिन ठुकराएगी, मौत असली महबूबा है, साथ लेकर जाएगी। ज़िंदगी एक दिन आपको धोखा देगी, पता नहीं कब दे दे, और मौत वो महबूबा है जो आपको कभी अकेला छोड़ करके जाएगी नहीं, कब ले जाए। इसलिए अगला पल भी हो सकता है, आप कह रहे हैं कि अगले एपिसोड में हो सकता है अगले एपिसोड तक हम रहे ना रहे, ये भी संभव।
हाँ
तो ऐसे में ज़िंदगी को जितना सा है उतना सा एंजॉय करें। आज आपसे बातचीत हुई, बहुत अच्छा लगा और बहुत अच्छी शुरुआत है, क्योंकि इसके माध्यम से कहीं ना कहीं बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सारे बच्चे भी हो सकते हैं, ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, इस तरीके से जीवन जीना चाहते हैं, उनके लिए भी एक हो सकता है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसी काम की चीज़ निकल करके आ जाए। और अपनी आपस की बातचीत तो मज़ेदार थी ही, तो आपका ये प्रकल्प बड़ा सुंदर है, मुझे अच्छा लगा, बड़ा मज़ा आया। शुभकामनाएं देता हूँ कि इसको आप बहुत अच्छे से लेकर के जाएँ, खूब अच्छा लंबा चले।
बिल्कुल, इसी बात के साथ आज की जो हमारी बातचीत है उस पर एक बार छोटा सा कोमा लगाते हैं, क्योंकि बातचीत तो जारी रहेगी।
जी,
आपने बातचीत के लिए समय निकाला सर, उसके लिए एक बार फिर से धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी। Thank you, thanks a lot.